So welcome dear students, all rounder BSS के बेहतरीन से प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं कि जवाहर नवोदय विद्यालय के entrance exam के लिए लास्ट काउंटडाउन शुरू हो चुका है और इस काउंटडाउन में भाई लोगों हम लोगों को क्या करनी है, सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करनी है और सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है। और इसी प्रैक्टिस को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं, इसी प्रैक्टिस को लेकर हम रोज आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं। और प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, क्योंकि जितनी ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके लिए ये पेपर आसान सिद्ध होगा, उतना ही आपको कॉन्फिडेंट आएगा और उतने ही आपको ये नंबर उतने ही अच्छे आएंगे जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे। अब और सिर्फ और सिर्फ आज 9 तारीख हो गई है, सिर्फ 10 दिन आपके बचे हुए हैं, यानी कि काउंटडाउन शुरू हो चुका है आपके पेपर का। जैसे जैसे दिन नजदीक होते जाएंगे और हो सकता है आपकी दिल की धड़कनें तेज होती जाएं, आपको टेंशन हो जाए। और इसी टेंशन को निजात पाने का तरीका है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट या मॉक टेस्ट जो एक्चुअल पेपर की तरह होते हैं वो सॉल्व करें। आप चाहें तो 50 Model Papers की सीरीज ले सकते हैं सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में। और अगर आपको ऐसा लगता है भाई लोगों, अगर आपको ऐसा लगता है कि 50 Model Papers आपसे नहीं हो पाएंगे तो आप सिर्फ 25 Model Papers ले सकते हैं सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में। भाई लोगों, तीन सौ निन्यानवे या चार सौ रुपए कोई भी बड़ी बात नहीं होती है। जितने ज्यादा आप मॉक टेस्ट करेंगे, जितना आप पेपर लगाएंगे एक्चुअल एग्जाम की तरह, उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल होगा। इसलिए आज ही जिन बच्चों ने 25 मॉक टेस्ट की सीरीज नहीं ली है वो जाके 25 मॉक टेस्ट की सीरीज लेना बिल्कुल ना भूलें। सिर्फ और सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में, तीन सौ निन्यानवे रुपए में यही मौका है, सीमित समय के लिए ऑफर है। वैसे तो ये मॉक टेस्ट आठ सौ रुपए या नौ सौ, आठ सौ निन्यानवे यानी कि नौ सौ रुपए में अवेलेबल थी, लेकिन बहुत कम समय रह गया, इसलिए सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में जाकर आप ये मॉक पच्चीस मॉक टेस्ट सीरीज लेना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत सारे बच्चों ने इस सीरीज को लिया है जो उनके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल हो रही है। आप भी अपने आप को पीछे ना समझें, आपको ऐसा ना लगे कि हमने ना लेकर गलती की है। तो आज ही हमारे एंड्रॉयड ऐप से, all rounder BSS के एंड्रॉयड ऐप से डायरेक्टली आप 25 मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज को ले सकते हैं सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में, या फिर आप हमारे नंबर seven six one zero eight seven nine one zero eight पर कॉल करके भी तीन सौ निन्यानवे रुपए में ये मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज को ले सकते हैं। तो आज ही ये सीरीज लेना भाई लोगों बिल्कुल ना भूलें। और मैं आपके लिए ऐसे पेपर बना रहा हूं इस मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज में कि आपको कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि जो पेपर हम लोगों ने सॉल्व किया हुआ है, यानी कि जैसे क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए हैं वैसा ही एग्जाम में पेपर आया है, और आप फुल कॉन्फिडेंट के साथ ना केवल पेपर देंगे बल्कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकलेंगे तो आपका जो कॉन्फिडेंट लेवल होगा वो एक अलग ही लेवल होगा और आप अपना सिलेक्शन हमें पक्का समझेंगे ही समझेंगे। तो आज ही पच्चीस मॉडल पेपर की सीरीज लेना ना भूले, सिर्फ और सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपए में। तो भाई लोगों, जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं, पहले तो सभी बच्चों को गुड इवनिंग है, सभी बच्चों को नमस्कार है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं आपको अच्छा पढ़ाता हूं तो एक कमेंट करना ना भूलें, और जब मेरा जो ये पेन है बोर्ड पर चले तो तब आपका जो हाथ है वो लाइक बटन पर हिट होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो जितने भी बच्चे हमें देख रहे हैं, लगभग 600 बच्चे हमें देख रहे हैं, तो 600 बच्चों के जितने बच्चे हमें देखे उतने लाइक्स बटन तो होने ही होने चाहिए, ये बात आपको याद रखनी है, क्योंकि अब बहुत ही कम समय बचा है, सिर्फ 10 दिन रह गए। तो जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रैक्टिस करेंगे, कोशिश करेंगे हम लोग कि आपको डेली के दो दो मॉडल टिप मॉक टेस्ट कराए जाए। कोशिश हमारी पूरी रहेगी, लेकिन मिनिमम एक तो हम कराएंगे ही कराएंगे, पर कोशिश करेंगे दो या तीन भी हो जाए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी तो उतना ही बेनिफिशियल आपके लिए रहेगा। तो सही बच्चों गुड इवनिंग, सही बच्चों को नमस्कार है। तो स्टार्ट करते हैं आज का मॉडल पेपर, और मैं आपको सॉल्व कराऊंगा मैथ का पोर्शन और लैंग्वेज का पोर्शन। और मैथ का पोर्शन आपका शुरू होता है क्वेश्चन नंबर 41 से। तो लाइक करना ना भूले, और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करना भी ना भूले। और इस पे, पेपर को सॉल्व करने के बाद जिन बच्चों ने अभी तक मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज को नहीं लिया है वो तीन सौ निन्यानवे रुपए में मॉक टेस्ट पेपर की सीरीज को लेना बिल्कुल भी ना भूले। तो आइए शुरू करते हैं अपने पेपर को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 41 से हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है भाई लोगों। देखते हैं क्या कहता है ये क्वेश्चन नंबर 41। देखिए, हाँ ये देखिए, ये आज पेपर हुआ था आपके बच्चों का, और आज का ये सॉल्यूशन कराते हैं। क्या कह रहा है, एवरेज फाइंड आउट करना है, जो गिवन नंबर्स हैं उनका एवरेज फाइंड आउट करना है। तो एवरेज हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, जो भी नंबर दे रखे हैं उन सबका सम करेंगे और जितने नंबर दे रखे हैं उससे डिवाइड करेंगे। कौन कौन से नंबर दे रखे हैं, तो आप कहेंगे पचास दे रखा है, बीस दे रखा है, चालीस दे रखा है, पंद्रह दे रखा है और दस दे रखा है। कितने नंबर है, one two three four five, पांच नंबर है। कितने नंबर है, पांच नंबर है। तो और एवरेज यानी कि औसत फाइंड आउट करना है तो सबका सम कर दो। क्या करो, सबका सम करो, पचास प्लस बीस प्लस चालीस प्लस पंद्रह प्लस दस डिवाइडेड बाई कितनी संख्या है, दो दो चार पाँच, पाँच से हम डिवाइड करेंगे। ऐड करो, पचास और बीस कितने हुए, सत्तर, सत्तर और चालीस कितने हुए भाई लोगों, एक सौ दस और दस एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस।
और पाँच से डिवाइड करोगे तो पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, तो कितना एवरेज आ जाएगा? तो आप कहेंगे ट्वेंटी सेवन हमारा क्या आ जाएगा भाई लोगों, एवरेज आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो आप कहेंगे A is the right answer. A कितना होगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा एवरेज निकालने का। यही फॉर्मूला है, ट्वेंटी सिक्स नहीं आएगा, ट्वेंटी सेवन आएगा, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है। तो एवरेज निकालने का यही फॉर्मूला होता है, सबका सम करो और जितने भी नंबर है उससे क्या कर लो भाई लोगों, डिवाइड कर दो। क्या कर दो? डिवाइड कर दो, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यूनिटरी मेथड्स का है, तो करते हैं भाई लोगों। क्या कह रहा है ये भाई, बीस किलोग्राम गेहूं का मूल्य भाई लोगों कितना है? तो आप कहेंगे सोलह सौ रुपए। तो पांच किलोग्राम गेहूं का मूल्य याद कीजिए। The price of twenty kilogram of wheat is sixteen hundred, then find the value of five kilogram of wheat, ठीक है। तो यूनिटरी मेथड लगाते हैं भाई लोगों। यूनिटरी मेथड में क्या करते हैं आइए देख लेते हैं। बीस किलोग्राम का प्राइस कितना है? तो आप कहेंगे बीस किलोग्राम का प्राइस है भाई लोगों सोलह सौ रुपये। तो एक किलोग्राम का प्राइस कितना होगा? तो आप कहेंगे सोलह सौ बटे बीस, ठीक है। जीरो से जीरो गया तो अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये, कितना होगा? अस्सी रुपये। तो पांच किलोग्राम का कितना होगा? तो आप कहेंगे अस्सी गुणा पांच, आठ पंजे चालीस, यानी कि चार सौ रुपये। कितना होगा भाई लोगों? आप कहेंगे चार सौ रुपये। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप कहेंगे B is the right option. पांच किलोग्राम व्हीट का जो प्राइस होगा वो कितना होगा भाई लोगों? आप कहेंगे फोर हंड्रेड रुपये। सिंपल सा क्वेश्चन था भाई लोगों, आसान सा क्वेश्चन था, यूनिटरी मेथड का यूज करना था। अब आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की तरफ देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री क्या कह रहा है? संख्या 825 के अंक आठ के स्थानीय मान और इकाई के अंक के स्थानीय मान के बीच अंतर ज्ञात कीजिए। Find the difference between the place value of digit eight and the place value of unit digit of the number eight twenty five। तो आठ का जो प्लेस वैल्यू होगी वो कितनी होगी? तो आप कहेंगे आठ सौ पच्चीस में आठ की जो प्लेस वैल्यू होगी यूनिट टेन हंड्रेड, इकाई ढाई सैकड़ा, आठ इंटू हंड्रेड होगी, यानी कि आठ सौ होगी। इसकी प्लेस वैल्यू कितनी होगी? आठ सौ होगी। और आपके कहेंगे पांच, पांच ही कितनी होगी? तो फाइव इंटू वन यानी कि फाइव होगी। दोनों में डिफरेंस ज्ञात करना है तो कितना होगा? आप कहेंगे सेवन नाइन्टी फाइव होगा। कितना होगा भाई लोगों? तो आप कहेंगे सेवन नाइन्टी फाइव होगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा? तो आप कहेंगे A is the right option. A क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन। बहुत ही आसान सा ऑप्शन था, जितने बच्चे देख रहे थे लाइक बटन करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो seven ninety five is the right answer, ठीक है। आगे क्या रहा भाई लोगों, आगे क्या कह रहा है ये देख लेते हैं। आइए क्या कह रहा है आगे ये, अंक चार पांच जीरो तीन से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का योग ज्ञात कीजिए। Find the sum of greatest number and the lowest number makes from the digit four five zero three. हमारे पास डिजिट कौन सी है? तो आप कहेंगे फोर फाइव जीरो थ्री। सबसे बड़ी संख्या क्या होगी? तो आप कहेंगे फाइव फोर थ्री जीरो। सबसे छोटी संख्या क्या होगी? आप कहेंगे थ्री जीरो फोर फाइव। इसका क्या याद करना है? आप कहेंगे सम, तो करो पांच चार तीन सात चार और एट, एट फोर सेवन फाइव कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे एट फोर सेवन फाइव हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा? तो आप कहेंगे B is the right option. B बिल्कुल करेक्ट आंसर भाई लोगों हो जाएगा। B is the right option. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। सबसे बड़ी संख्या बतानी है और सबसे छोटी संख्या बतानी है और उसको क्या करना है, उसका सम कर देना भाई लोगों, क्या करना है, सम कर देना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमसे क्या कह रहा है, अच्छा क्वेश्चन है, एलसीएम का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखिए, ये कह रहा है भाई लोगों कि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे बारह, तीस, बीस, साठ से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में चार शेष बचता है। Find the smallest number which when divided by twelve, thirty, twenty, sixty leaves remainder four in each case. तो जब से आप, जब भी आपसे स्मॉलेस्ट नंबर भाई लोगों पूछे कि वो स्मॉलेस्ट नंबर ज्ञात कीजिए, सबसे पहले तो आप क्या ज्ञात करेंगे, एलसीएम। ठीक है, और अगर आपसे पूछे कि रिमाइंडर मान लो फोर की जगह अगर हम ले लें x in each case, leaves a remainder x in each case, तो आप आपको क्या करना है, जितनी भी संख्याएं आपको दे रखी हैं उसका निकालो एलसीएम, और लास्ट में जो छूट रहा है लीव्स रिमाइंडर इन के ईच केस, यानी कि हर प्रत्येक स्थिति में इतना शेष बचता है उसको जोड़ देना है। उसको क्या जोड़ दे करना है, जोड़ देना है। बस आपको ये करना है। ऐसे केस में, ऐसे क्वेश्चन में जितनी भी संख्या दे रखी है उसका क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है, और लास्ट में वो नंबर क्या कर देना है, जोड़ देना है। तो बारह, तीस, बीस, साठ का सबसे पहले एलसीएम निकालिए। आइए निकाल लेते हैं। दो छंग बारह, पंद्रह, दस, तीस, तीन छः, पंद्रह, पाँच, पंद्रह, तीन, पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, तीन, एक, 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 तो पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस, बीस तीन साठ। एलसीएम कितना हो गया भाई लोगों, एलसीएम साठ हो गया। प्लस हर केस में कितना बच रहा है, तो आप कहेंगे चार बच रहा है। कितना बच रहा है भाई लोगों, तो आप कहेंगे चार बच रहा है। तो कितना आंसर हो जाएगा, तो आप कहेंगे चौसठ आंसर हो जाएगा। कितना आंसर होगा, चौसठ आंसर होगा। तो बी ऑप्शन क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आप भाई लोगों आपका हो जाएगा। Sixty four is the right answer. B सभी बच्चों ने दिया है, जो कि बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चों ने बी ऑप्शन आपका दिया है। ठीक है, चलिए भाई लोगों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। वर्क एंड टाइम का क्वेश्चन है, तो ये देख लेते हैं कैसे होगा। क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है भाई लोगों, तीस आदमी एक काम को कितने दिन में कर सकते हैं? चार दिन में। तो छह आदमी उसी काम को कितने दिन में कर सकेंगे? Thirty man can do a piece of work in four days and how many days will six man do the same work? तो हमारे पास आदमी दे रखे हैं और दिन दे रखे हैं, तो कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे भाई लोगों? आप कहेंगे आदमी और दिन दे रखे हैं <clears throat> तो M one D one equal to M two D two, ठीक है। अब पहले आदमी कितने दे रखे हैं? तीस, दिन कितने दे रखे हैं? चार, बाद में आदमी कितने दे रखे हैं? छह, और दिन निकालने हैं, ठीक है। छह को इधर ले जाओ, तीस गुणा चार बटे छः, छह पंजे तीस, पांच चौका बीस, यानी कितने दिन लगेंगे भाई लोगों? तो आप कहेंगे बीस दिन लगेंगे। कितने दिन लगेंगे? बीस दिन लगेंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो आप कहेंगे C option is the correct option. C option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन भाई लोगों हो जाएगा, ठीक है। हाँ, C is the right option. Twenty questions आपके लगे, ट्वेंटी दिन लगेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, अपने अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारी स्क्रीन पर, ये रहा क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं। एट्टी परसेंट को हमें क्या बदलना है? फ्रैक्शन में बदलना है। तो आप जानते हैं परसेंटेज का मतलब क्या होता होता है? वन अपॉन हंड्रेड। तो एट्टी परसेंट का मतलब कितना हुआ भाई लोगों? तो आप कहेंगे एट्टी बटे हंड्रेड। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो चौका आठ, दो पंजे दस, तो कितना आंसर आएगा फ्रैक्शन में? चार बटे पाँच आंसर आएगा। कितना आंसर आएगा भाई लोगों? तो आप कहेंगे चार बटे पाँच आंसर आएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा? आप कहेंगे A is the right option. A बिल्कुल करेक्ट आंसर भाई लोगों हो जाएगा। जितने साढ़े सात सौ बच्चे देख रहे हैं, तो जितने बच्चे देख रहे हैं लाइक्स यार उतने होने ही होने चाहिए, बात ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, करिए भाई लोग। देखिए अड़तालीस, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस आपके सामने है। देखिए क्या होगा। सुरेश ने क्या किया, एक पेन 400 में खरीदा और 460 में बेच दिया, लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है। Suresh bought a pen for 400 and sold it for 460, find the gain percent. तो भाई लोगों आपको क्या करना है, 400 में खरीदा है, 460 में बेच दिया, कितने का प्रॉफिट हुआ? तो आप कहेंगे 60 रुपए का प्रॉफिट हुआ। 60 रुपए का प्रॉफिट किस पे हुआ? तो आप कहेंगे हमेशा प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज किस पे निकाला जाता है? तो आप कहेंगे सीपी पे निकाला जाता है। किस पे निकाला जाता है भाई लोगों? तो आप कहेंगे सीपी पे निकाला। सीपी कितना है? 400, तो क्रय मूल्य पे निकाले तो 100 पे कितना होगा? तो कर लीजिए, दो जीरो से दो जीरो कटो, चार एकम चार, चार पंजे बीस, यानी कि पंद्रह परसेंट का क्या हो गया भाई लोगों? तो आप कहेंगे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हो गया, यानी कि A option is the right option, ठीक है। ए बिल्कुल करेक्ट आंसर भाई लोगों हो जाएगा, ठीक है। हाँ, पंद्रह परसेंट का क्या हो जाएगा? प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। आगे आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। Question number forty nine, question number forty nine क्या कह रहा है भाई लोगों, देख लेते हैं।
भाई लोगों एक वस्तु का लागत मूल्य यानी कि क्रय मूल्य नौ सौ रुपए है, चालीस परसेंट लाभ पर बिक्री बिक्री यानी कि विक्रय मूल्य ज्ञात करना है। कॉस्ट प्राइस कितना दे रखा है, nine hundred. Find the selling price at a profit of forty percent. तो जब भी आपको पता होना चाहिए कॉस्ट प्राइस हमेशा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। और फोर्टी परसेंट के प्रॉफिट पर बेच रहा है यानी कि एक सौ चालीस परसेंट पर बेच रहा है। और हमें कॉस्ट प्राइस यानी कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू दे रखी है, एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है। कितने परसेंट की वैल्यू दे रखी है भाई लोगों, तो आप कहेंगे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू दे रखी है, हमें एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हुई, तो आप कहेंगे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हुई भाई लोगों नौ सौ रुपये। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे नौ। तो एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे नौ गुणा एक सौ चालीस, जीरो नौ चौक छत्तीस, हासिल लगा तीन, नौ तीन बारह, यानी कि बारह सौ साठ रुपये। बारह सौ साठ रुपये हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। फोर्टी परसेंट प्रॉफिट है, उसका सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे उसका सेलिंग प्राइस होगा भाई लोगों बारह सौ साठ रुपये सेलिंग प्राइस होगा। बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा है, क्या कह रहा है ये देख लेते हैं। आयत की लंबाई भाई लोगों चालीस मीटर है और चौड़ाई तीस मीटर है, तो एरिया निकालना है, क्षेत्रफल निकाल। तो क्षेत्रफल लेंथ कितनी दे रखी है, फोर्टी मीटर दे रखी है, और वो कितना दे रखा है, ब्रेथ कितनी दे रखी है भाई लोगों, थर्टी मीटर। तो क्षेत्रफल एरिया कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे एरिया हो जाएगा भाई लोगों लेंथ इंटू ब्रेथ। लेंथ कितनी है चालीस, ब्रेथ कितनी है तीस, तो कितनी हो जाएगी बारह सौ मीटर स्क्वायर, बारह सौ मीटर स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो आप कहेंगे C option is the right option, C बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपल सी फॉर्मूला है, रेक्टेंगल का एरिया कितना होता है, तो आप कहेंगे रेक्टेंगल का एरिया होता है भाई लोगों लेंथ इंटू ब्रेथ। कितना होगा भाई लोगों, आप कहेंगे लेंथ इंटू ब्रेथ आपका होता है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे चलते हैं, फिफ्टी वन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, आइए करते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है ये। उस वृत्त का व्यास ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल एक सौ छिहत्तर वर्ग मीटर है। Find the diameter of the circle whose area is one seventy six। तो डायमीटर फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले हमें रेडियस फाइंड आउट करनी होगी, रेडियस यानी कि त्रिज्या। और आप जानते हैं डायमीटर व्यास कितना होता है, रेडियस का दुगना होता है। रेडियस का कितना होता है भाई लोगों, आप कहेंगे रेडियस का दुगना होता है। सबसे पहले रेडियस एरिया कितना दे रखा है, सर्कल का एरिया कितना होता है भाई लोगों, पाई आर स्क्वायर. और इस पाई आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी दे रखी है, आप कहेंगे 176। और आप सभी लोग जानते हैं पाई की वैल्यू कितनी होती है, बाईस बटे सात होती है। कितनी होती है भाई लोगों, तो आप कहेंगे इस पाई की वैल्यू आपकी बाईस बटे सात होती है, ठीक है। तो बाईस बटे सात R square equal to one seventy six. तो उधर ले जाइए, सात ऊपर चला जाएगा और बाईस नीचे आ जाएगा। करिए भाई लोगों, ग्यारह से काटिए, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह छंग छियासठ, दो अट्ठे सोलह, सात अट्ठे छप्पन, यानी कि आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई लोगों, तो आप कहेंगे आर स्क्वायर की वैल्यू फिफ्टी सिक्स आ जाएगी। आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आएगी भाई लोगों, तो आप कहेंगे आर स्क्वायर की वैल्यू फिफ्टी सिक्स आएगी। ठीक है, अब देखिए, अब देखिए होगा क्या, देखिए अगर आर स्क्वायर की वैल्यू फिफ्टी सिक्स है तो आर की वैल्यू कितनी होगी, वर्गमूल फिफ्टी सिक्स। और इसका वर्गमूल निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्राइम फैक्टराइजेशन करना पड़ेगा। इसका वर्गमूल निकालने के लिए आपको प्राइम फैक्टराइजेशन करना भाई लोगों पड़ेगा। अब देखिए 56 का, अब इतना मैंने सॉल्व करा दिया है, इतना मैं मिटा देता हूं, इतना मैंने सॉल्व करा दिया है। ठीक है, तो आपको 56 का प्राइम फैक्टराइजेशन देखिए कैसे होगा। आप दो से काटिए, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो, दो चौक आठ, दो सत्ते चौदह और सात एकम सात। ठीक है, अब आपको क्या करना है कि आपका कैसे होगा, दो गुणा दो गुणा दो गुणा सात, जिसका जोड़ा बनेगा वर्गमूल निकालने के लिए जिसका जोड़ा बनेगा उसको आपको एक मानना है। दो का जोड़ा बना तो दो को एक पूरा पूरा निकाल देना है। अब इस दो और इस सात का जोड़ा नहीं बना, तो जिसका जोड़ा नहीं बना है उसको मल्टीप्लाई करिए, उसको वर्गमूल के अंदर रखिए। जिसका जोड़ा नहीं बना है उसको मल्टीप्लाई करिए, उसको वर्गमूल, यानी कि रेडियस कितनी आ गई, दो वर्गमूल टू अंडर रूट फोर्टीन, यानी कि दो वर्गमूल चौदह आ गई। यानी कि रेडियस कितनी आ गई भाई लोगों, तो आप कहेंगे जो हमारी रेडियस आ गई वो आ गई दो वर्गमूल फोर्टीन। तो डायमीटर कितना होता है, टू इंटू रेडियस, यानी कि टू इंटू टू वर्गमूल फोर्टीन, यानी कि फोर वर्गमूल फोर्टीन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, फोर वर्गमूल फोर्टीन। तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो आप कहेंगे A is the right answer. A क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर भाई लोगों हो जाएगा, A is the right answer. इस बात का आपको भाई लोगों ध्यान रखना। अच्छा क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था, आपको इसमें सर्कल का एरिया पता चला, डायमीटर के बारे में चला, वर्गमूल निकालने के बारे में, यानी कि तीन चीजें आपको इस क्वेश्चन में पता चली कि इन, कैसे इन तीनों चीजों को। भाई लोगों नौ सौ छियालीस बच्चे हैं, अब हजार का आंकड़ा तो भाई लोगों पार कर ही दीजिए, इतना तो कर ही दीजिए भाई लोगों, हजार का आंकड़ा तो पार करिए। तो जब तक हजार का आंकड़ा ना पार हो जाए तब तक आपको बैठे रहना है, देखते रहना है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन मैं आपके लिए बहुत बढ़िया बढ़िया लेकर आ रहा हूँ और आखिरी तक मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आता रहूंगा, क्योंकि आपकी तैयारी को, आपको सिलेक्शन को पक्का कराना हमारी जिम्मेदारी है। जितने से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ेंगे तो उतना ही हमें भरोसा होगा कि हमारे बच्चे, और आप जब हम लोग बाहर जाके कहेंगे कि हम जो पढ़े हैं वो all rounder BSS के प्लेटफॉर्म पे पढ़ेंगे, उतनी ही हमें खुशी होगी। तो अब उतने ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन, हर टाइप के सिलेबस के, हर तरीके के क्वेश्चन हम आपके लिए पूरे सिलेबस के क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं, ताकि आपकी तैयारी को हम लोग बेहतरीन से बेहतरीन करा सके। पर आपकी जिम्मेदारी है कि आखिरी तक बने रहना है। नौ सौ सत्ताईस बच्चे इस समय देख रहे हैं, कम से कम हज़ार ग्यारह सौ तक का आंकड़ा तो आपको पार करना ही करना है, तो बैठे रहना है, छोड़ के नहीं जाना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, फिफ्टी टू क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। फिफ्टी क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू क्या कह रहा है भाई लोगों, देख लेते हैं।
अस्सी पैसे और बीस रुपए के बीच में अनुपात ज्ञात करना। <clears throat> Find the ratio between eighty पैसे एंड ट्वेंटी रुपीज। तो जब भी रेशियो फाइंड आउट करनी होता है तो ऊपर और नीचे क्या करनी होती है, यूनिट क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ध्यान रखो। अब ये है अस्सी पैसे और रेशियो ये है बीस रुपए, तो हम बीस या तो पैसे को उसमें बदल लो, रुपए में बदल लो, या तो रुपए को पैसे में बदल लो, जो चाहो आप लोग कर सकते हो। मैं कह रहा हूँ कि एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, तो हम लोग क्या कर लें, अस्सी पैसे और इसको बना लो बीस और एक रुपए में सौ पैसे इंटू सौ इंटू पैसे। अब रेशियो का मतलब होता है डिवाइड, ए रेशियो का मतलब क्या होता है, ए बटे बी। ए रेशियो बी का मतलब क्या होता है, ए बटे बी। तो ए करो अस्सी और बी नीचे कितने बीस गुणा हंड्रेड, बीस चौक अस्सी और चार एकम चार और ये हो जाएगा पच्चीस, यानी कि एक बटे पच्चीस। और एक बटे पच्चीस का मतलब होता है A one ratio twenty five, one ratio twenty five. तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो आप कहेंगे A is the right option. A बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा भाई लोगों, A is the right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, 53 क्वेश्चंस करते हैं, 53 क्वेश्चंस, ठीक है। देखते हैं भाई लोगों 53 क्वेश्चंस को। देखिए, प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत ज्ञात करना है, find the average of first five even number. तो पांच इवन नंबर लिख लेते हैं भाई लोगों, क्या कर लेते हैं, फाइव इवन नंबर हम लोग लिख लेते हैं। कौन कौन सी होंगी, दो होगी, चार होगी, छह होगी, आठ होगी और दस होगी। और इसका एवरेज क्या करें, सबको जोड़ दें, दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस, और जितनी संख्या है उससे भाग देते पाँच, तो इसका कितना होगा दस, अट्ठारह, दो बीस, छब्बीस और तीस, तीस बटे पाँच और पाँच एकम पाँच, पाँच छक्का तीस, यानी कि एवरेज कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे एवरेज आ जाएगा आपका छः आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई लोगों, तो आप कहेंगे सिक्स हमारा एवरेज आ जाएगा। तो B option is the correct option, B बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन भाई लोगों हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, question number fifty four, question number fifty four की ओर चलते हैं भाई लोगों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा भाई, छह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने वाली बस द्वारा तीन घंटे तक तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए, मीटर में ज्ञात करना है। Find the distance covered by a bus moving six kilometre per hour for three hours. और किसमें ज्ञात करनी है, मीटर्स में। तो हमें डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम, दूरी क्या होती है, चाल गुणा समय। तो इस डिस्टेंस क्या होती है, स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितनी है, छह किलोमीटर पर आवर, टाइम कितना है तीन, यानी कि अट्ठारह। ये अट्ठारह किसमें आएगा, आप कहेंगे किलोमीटर में आएगा। हमें किसमें बताना है, मीटर में। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो आप कहेंगे हजार मीटर। तो अट्ठारह किलोमीटर में कितने होंगे, तो आप कहेंगे अट्ठारह हजार मीटर। कितने होंगे भाई लोगों, तो आप कहेंगे अट्ठारह हजार मीटर, यानी कि सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, C is the right option, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, हाँ, C is the right option. चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत सारी बातें पता चलेंगी। पाइथागोरस के बारे में भी आपको एक कंसेप्ट पता चलेगा, ठीक है, बड़ा ही अच्छा कंसेप्ट है, ठीक है। आइए बढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। <clears throat> कह रहा है एक समकोण त्रिभुज का जो आधार है वो आठ सेंटीमीटर है, ऊंचाई दस सेंटीमीटर, तीसरी भुजा ज्ञात करिए। Right angle triangle base is eight centimetre, height is ten centimetre, find the third side of the right angle triangle, ठीक है। तो जब भी आपको राइट एंगल ट्रायंगल देखे तो उसमें एक फॉर्मूला यूज प्रमेय यानी कि थ्योरम यूज होती है, इसको बोलते हैं Pythagoras theorem. Right angle triangle को आपको ऐसे बनाना होता है, ठीक है। ये बेस होता है, बेस कितना दे रखा है आठ, ये ऊंचाई होती है, हाइट होती है कितनी दे रखी है एच, ठीक है। ये बेस हो गया, ये हाइट हो गई, ये बोलता है, इसको बोलते हैं हाइपोटेन्यूज यानी कि कर्ण बोलते हैं। और इसमें एक थ्योरम यूज होती है तीसरी साइड निकालने के लिए, हम जिस थ्योरम का प्रयोग करेंगे उसको बोलते हैं भाई लोगों पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम ये कहती है कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर यानी कि कर्ण का स्क्वायर इस परपेंडिकुलर यानी कि लंब के स्क्वायर के प्लस आधार यानी कि बेस के स्क्वायर के बराबर होता है। ये क्या वो कौन बोलती है, ये पाइथागोरस। और किसमें वो किसमें होता है, ये सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल है यानी कि समकोण त्रिभुज में होता है। किसमें होगा भाई लोगों, तो आप कहेंगे ये सिर्फ और सिर्फ समकोण त्रिभुज में होगा और किसी में नहीं होगा। इसी को बोलते हैं पाइथागोरस थ्योरम। क्या बोलते हैं, पाइथागोरस थ्योरम, कि बड़ी भुजा का स्क्वायर यानी कि हाइपोटेन्यूज को सबसे बड़ी भुजा मानते हैं, बाकी दो भुजा के स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है। तो हमें एच स्क्वायर, एच की वैल्यू निकालनी है। दस का स्क्वायर कितना हो गया सौ और आठ का स्क्वायर कितना हो गया चौसठ। तो एच इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ चौसठ और एच इक्वल टू वर्गमूल एक सौ चौसठ। अब हमें वर्गमूल एक सौ चौसठ की वैल्यू कैसे निकालेंगे, वही प्राइम फैक्टराइजेशन की मदद लेंगे हम, यानी कि अभाज्य गुणनफल विधि की हम लोग क्या लेंगे भाई लोगों, मदद लेंगे। आइए निकाल लेते हैं एक सौ चौसठ का। अब देखिए हमने ये निकाल लिया, अब एक सौ चौसठ निकालते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार, दो चौक आठ, दो एकम चार, और इकतालीस तो प्राइम नंबर है, इकतालीस एकम इकतालीस। तो कितना आया two into two into forty one. जिसका जोड़ा बना उसको तो एक कन के निकालो, और जिसका जोड़ा नहीं बना उसको क्या रखो, वर्गमूल के अंदर रखो। तो इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा, two under root forty one हो जाएगा। कितना, यानी कि जो तीसरी भुजा होगी उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, दो वर्गमूल फोर्टी वन हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो आप कहेंगे B option is the right option. B बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। टू वर्गमूल फोर्टी वन हमारी तीसरी भुजा हो जाएगी। और ये पाइथागोरस थ्योरम किसमें यूज होती है, ऐसा ट्रायंगल जो राइट एंगल ट्रायंगल हो, ऐसा ट्रायंगल जो राइट एंगल ट्रायंगल हो भाई लोगों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, छप्पनवा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है छप्पनवा भी, फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। क्या कह रहा है भाई, एक कमरे की एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई का रेशियो दे रखा है one ratio two ratio three. The ratio of length, breadth and height is one ratio two ratio three. और उसका वॉल्यूम यानी कि आयतन दे रखा है 125 मीटर क्यूब। उसकी लेंथ निकालनी है यानी कि एक की वैल्यू निकालनी है। लेंथ यानी कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का रेशियो कितना दे रखा है one ratio two ratio three. तो हमें क्या निकालनी है, लेंथ यानी कि वन की वैल्यू निकालनी है। तो अब जब भी ऐसा क्वेश्चन आए रेशियो में तो उसको एक्स से मान के करते हैं, ठीक है। तो वन एक्स, इसको एक्स, सबकी एक्स से मल्टीप्लाई करो। वन की एक्स से मल्टीप्लाई होगी तो एक्स ही होगा, टू की एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो टू एक्स, और थ्री की एक्स से मल्टीप्लाई होगा थ्री एक्स। वॉल्यूम क्या होता है, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई को तीनों को क्या कर दो, गुणा कर दो। थ्री एक्स, टू एक्स और एक्स की गुणा करोगे तो कितना आएगा, तीन दूनी छह एक्स क्यूब यानी कि सिक्स एक्स क्यूब। कितना आ जाएगा, सिक्स एक्स क्यूब आ जाएगा, तीनों की मल्टीप्लाई, क्योंकि वॉल्यूम कितना होता है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ठीक है। और इस सिक्स एक्स की क्यूब की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो आप कहेंगे इसकी वैल्यू दे रखी है 125। तो एक्स क्यूब की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे एक सौ पच्चीस बटे छः। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो, तो इसका क्या निकालोगे, घनमूल निकालोगे, घनमूल निकालोगे भाई लोगों। तो बटे में दे रखा है तो अलग अलग निकाल लो। 125 किसका घनमूल होता है, तो आप कहेंगे पाँच का। छः किसी का नहीं होता है तो आप लिखोगे नीचे फाइव, यहाँ पर थ्री लगाओगे, यहाँ पर छः, इस प्रकार से लिखोगे, ठीक है, घनमूल में। तो x की वैल्यू कितनी आ गई ये, और लंबाई क्या है, लंबाई ही x है और लंबाई हमसे पूछ रखी है, लेंथ ही हमसे पूछ रखी है, तो आंसर क्या होगा, फाइव अपॉन घनमूल सिक्स हो जाएगा, फाइव अपॉन घनमूल सिक्स, यानी कि A option is the right option. A option बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। अगर चौड़ाई पूछते तो वो पांच की दो से मल्टीप्लाई करते तो दस अपॉन घनमूल सिक्स होता। अगर ऊंचाई होती तो पांच की तीन से मल्टीप्लाई करते पंद्रह अपॉन घनमूल सिक्स होता, यानी कि क्यूब रूट सिक्स होता। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या है, तो आप कहेंगे यहाँ पर हमारा आंसर ए ऑप्शन है, A is the correct option, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फिफ्टी सेवन क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है भाई लोगों, देख लेते हैं। फिफ्टी सेवन क्वेश्चन, बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं ताकि आप हर तरीके के क्वेश्चन करने में महारत हासिल कर पाए। उस घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका आयतन 512 centimetre cube. Find the surface area of cube whose volume is 512 centimetre cube. तो आपको क्यूब का वॉल्यूम पता, फार्मूला पता होना चाहिए। क्यूब के जो वॉल्यूम का फार्मूला होता है वो होता है ए क्यूब, और क्यूब का जो सरफेस एरिया यानी कि पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। कितना होता है भाई लोगों, तो आप कहेंगे जो उसका क्यूब का टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है वो होता है भाई लोगों सिक्स ए स्क्वायर। और वॉल्यूम का फॉर्मूला कितना होता है, तो आप कहेंगे वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है ए क्यूब। वॉल्यूम हमें दे रखा है ए क्यूब, ए क्यूब की वैल्यू कितनी दे रखी है, तो आप कहेंगे बारह। तो ए की वैल्यू कितनी होगी, घनमूल 512। और ये किसका घनमूल होता है, तो आप कहेंगे ये आठ का होता है। तो ए की वैल्यू कितनी हो गई भाई लोगों, आठ सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, हमें तो सरफेस एरिया निकालना है। और सरफेस एरिया का फॉर्मूला कितना होता है, तो आप कहेंगे सरफेस एरिया का फॉर्मूला भाई लोगों होता है सिक्स ए स्क्वायर। कितना होता है भाई लोगों, तो आप कहेंगे सरफेस एरिया का फॉर्मूला सिक्स ए स्क्वायर होता है। तो सिक्स ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स गुणा आठ का स्क्वायर, यानी कि सिक्स इंटू चौसठ, तो कितना हो जाएगा, छः चौक चौबीस हासिल लगा दो, छः छंग छत्तीस और दो अड़तीस, यानी कि तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो, तो इसका टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे टोटल सरफेस एरिया हो जाएगा तीन सौ चौरासी। टोटल सरफेस एरिया तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर भाई लोगों हमारा हो जाएगा। इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, एचसीएफ ज्ञात करना है आपको बीस, पच्चीस और पैंतीस का। बीस, पच्चीस और पैंतीस का एचसीएफ भाई लोगों आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो बीस, पच्चीस और पैंतीस का एचसीएफ यानी कि मासफा। बीस को क्या लिख सकते हैं, पांच गुणा दो गुणा दो। पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पांच का स्क्वायर। और पैंतीस को क्या लिख सकते हैं, पांच गुणा सात, ठीक है। अब तीनों में कॉमन क्या है, तो आप कहेंगे तीनों में कॉमन तो सिर्फ पांच ही है और तो कुछ कॉमन नहीं है। और एचसीएफ में अगर पावर अलग अलग हो तो सबसे छोटी पावर लेते हैं। सबसे छोटी पावर क्या है, एक, तो हमारा कितना हुआ, पाँच की पावर एक, इसका मतलब पाँच। तो एचसीएफ कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे एचसीएफ हमारा पाँच हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है, तो आप कहेंगे A option is the right option, A बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे क्या रहा है, सिंप्लीफिकेशन, सरल करें तो सरल कर लेते हैं। सरल करने के लिए क्या चाहिए, बोडमास रूल चाहिए। सरल करने के लिए यानी कि सिंप्लीफाई करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें बोडमास रूल के बारे में पता होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आइए सॉल्व कर लेते हैं भाई लोगों। देखिए 400 डिवाइडेड बाई 20 गुणा तीन प्लस चार माइनस थ्री, हमारे पास भाग है, गुणा है, प्लस है, माइनस है। सबसे पहले क्या करें, भाग सॉल्व करें। 400 को 20 से डिवाइड करो तो आ जाएगा 20 गुणा तीन प्लस चार माइनस तीन, बीस दिया साठ, चार में से तीन गया एक, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे आंसर आ जाएगा इकसठ, यानी कि बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन भाई लोगों आपका हो जाएगा। इस बात को आपको क्या करना है, याद रखना भाई लोगों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, अपने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बढ़िया बड़ा ही आसान है। आपको किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलना है, और ये कई बार मैं आपको बता चुका हूं कि जब भी किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना हो तो पाँच बटे अट्ठारह से आप गुणा कर दीजिए। एक सौ छब्बीस किलोमीटर पर आवर है, मीटर पर सेकंड में बदलना है, पाँच बटे अट्ठारह से आप गुणा कर दीजिए। दो ने अट्ठारह, दो छंग बारह, दो तिया छः, नौ सत्ते तिरसठ, सात पंजे पैंतीस, तो कितना हो जाएगा पैंतीस मीटर पर सेकंड। अगर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना है तो पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करें। अगर आपके पास होता है पैंतीस मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में बदलिए तो आप अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर देते। अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर दीजिए तो पाँच सत्ते पैंतीस और सात अट्ठे छप्पन हासिल लगा पाँच, सात पाँच बारह, एक सौ छब्बीस किलोमीटर पर आवर आपका आंसर आ जाएगा। तो दोनों बातें याद रखनी चाहिए, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में भी बदलना आना चाहिए और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में भी बदलना आना चाहिए, ठीक है। तो ये थे प्यारे बच्चों, जल्दी से बताओ ये थे आपके बीस क्वेश्चन, जल्दी बताओ बीस में से बीस किसके आ रहे हैं, कमेंट करके मुझे बता दो। और फिर हम लोग चलते हैं पैसेज की ओर। फिर हम कहाँ चलते हैं पैसेज की ओर। जल्दी से कमेंट करके बता दो बीस में से बीस किसके आ रहे हैं, फटाफट बताओ कमेंट करके। और पैसेज जो होता है, पैसेज आप सभी लोगों को करने चाहिए, इसकी प्रैक्टिस करना चाहिए। सबसे आसान पोर्शन होता है, सबसे इजी पोर्शन होता है और इसमें आप बड़ा ही अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इससे भागिए मत ही, इसकी प्रैक्टिस करिए। जैसे मैथ जरूरी है वैसे रीजनिंग जरूरी है, इक्वली वेटेज ये भी होता है, तो इससे भागना किसी भी बच्चे को नहीं है। तो जल्दी से बताओ बीस बटे बीस किसके आ रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताओ कितने कितने मार्क्स आप लोगों के आ रहे हैं, ठीक है, कमेंट करके बताओ भाई लोगों। और हाँ, यार लाइक का आंकड़ा तो हज़ार पूरा कर दो, हज़ार का आंकड़ा भी अभी तक पार नहीं करा है आपने। यार इतनी मेहनत से अगर आपको लगता है कि हम आपको मेहनत से पढ़ा रहे हैं, डेली पढ़ा रहे हैं, आपकी तैयारी में मददगार साबित हो रहे हैं, तो आपको लाइक्स का आंकड़ा तो कम से कम हज़ार के पार तो पहुंचा, अभी तो नौ सौ पंद्रह पहुंचा है। अभी तो लाइक के बटन पे क्लिक करने में कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, हल्का सा एक हिट बटन पे क्लिक करना है। तो लाइक का आंकड़ा तो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि हम आपको मेहनत से पढ़ा रहे हैं और रोज आपकी तैयारी में हम लोग मददगार साबित हो रहे हैं, तो लाइक्स का आंकड़ा बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए। तो आइए पैसेज को पढ़ते हैं। कह रहा है ईसा पूर्व सात सौ छिहत्तर, ईसा पूर्व, ईसा पूर्व का मतलब होता है ईसा मसीह के जन्म से सात सौ छिहत्तर वर्ष पहले, दैट इज कॉल्ड ईसा पूर्व। और ईसवी होता है जैसे सात सौ छिहत्तर ईस्वी का मतलब होता है ईसा मसीह के जन्म से सात सौ छिहत्तर वर्ष बाद, ये होता है ईसवी। ईसा पूर्व का मतलब ईसा मसीह के जन्म के सात सौ छिहत्तर वर्ष पहले, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं भाई लोग। ईसा पूर्व सात सौ छिहत्तर से प्रत्येक चार वर्ष बाद यूनानवासी बहुत बड़ा उत्सव मनाया करते थे। महान देवता जिनका नाम क्या था, ज्यूस, के सम्मान में कलाकार, लेखक और खिलाड़ी एकत्रित होते थे। ओलंपिया शहर में प्रतियोगिता आयोजित होती थी, इसलिए इस आयोजन को क्या कहने कहा जाने लगा, तो आप कहेंगे ओलंपिक कहा जाने लगा, क्योंकि ये कौन से शहर में आयोजित होती थी, ओलंपिया में। लेकिन इस आयोजन को ओलंपिक खेल कहा जाने लगा। उन दिनों ओलंपिक खेलों में केवल खेल कूद की प्रतियोगिता ही नहीं होती थी, नाटक और कवियों द्वारा कविता पाठ होते थे, साथ दौ, साथ ही दौड़े भी होती थी। यूनान वासियों के लिए खेल मन और शरीर के मेल थे। किसके मेल थे? तो आप कहेंगे मन और शरीर का मेल कहा जाता था, ये प्रतियोगिता है। और जीतने का प्रयास देवताओं के राजा ज्यूस के प्रति, जो देवताओं का उनका जो देवता मानते थे ज्यूस को यूनान वासी अपना देवता मानते थे, उनका सम्मान था। जो खिलाड़ी जीतते थे यानी उनके प्रति अपना सम्मान प्रकट करते थे, ठीक है।
यह कार्यक्रम कितने दिन चलते थे? तीन दिन चलते थे। खिलाड़ी दौड़ते, कुश्ती लड़ते, घुड़सवारी करते और रथ दौड़ाते थे। खेल ओलंपिक की शपथ से प्रारंभ होते थे और पुरस्कार और दावत के साथ समाप्त हो जाते। ओलंपिक की शपथ से खेल शुरू होते थे और पुरस्कार मिलना और दावत के साथ वो क्या हो जाते थे? खत्म हो जाते थे। ये हमारा क्या था भाई लोगों? ये हमारा हमारा पैसेज था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते। तो आप कहेंगे ओलंपिक खेल सर्वप्रथम कब आयोजित किए? उन्नीस सौ छिहत्तर में तो हुए नहीं थे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे लिखा है सात सौ छिहत्तर ईस्वी और यहाँ लिखा है ईसा पूर्व, तो ईस्वी नहीं है, सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व आयोजित हुए थे। कब आयोजित हुए थे भाई लोगों? तो आप कहेंगे सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व आयोजित हुए थे। ईसा पूर्व का मतलब ईसा मसीह के जन्म से सात सौ छिहत्तर वर्ष पहले, that is called ईसा पूर्व। और ईसवी का मतलब होता है ईसा मसीह के जन्म के सात सौ छिहत्तर वर्ष बाद, ठीक है। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। ओलंपिक किस शहर में आयोजित होते थे? तो ओलंपिक किस शहर में? ओलंपिया में आयोजित होते थे। इसी कारण इसका नाम क्या पड़ा? आप कहेंगे इसी कारण इसका नाम ओलंपिक पड़ा। तो ऑप्शन कौन सा होगा? डी ओलंपिया, ठीक है। खेलों से मेल होता था, खेलों से मन उन यूनान वासियों के मन का और शरीर का मेल होता था। किसका मेल होता था भाई लोगों? मन और शरीर का मेल होता था। मन और शरीर का क्या होता था? मेल होता था, यानी कि A option is the right option. Zeus कौन था? तो यूनान वासियों का एक देवता था। जैसे हमारे यहाँ देवता होते हैं, भगवान शिव होते हैं, भगवान राम होते हैं, बहुत सारे देवी देवता हमारे यहाँ होते हैं। इसी प्रकार यूनान वासियों के लिए जो देवता था वो कौन था भाई लोगों? तो आप कहेंगे एक यूनानी देवता था, उसके सम्मान में ये खेल आयोजित किए जाते थे, उनके सम्मान में ये खेल आयोजित किए जाते थे। यूनान वासियों के लिए ओलंपिक में जीतने का प्रयास करने का अर्थ क्या था? अपने देवता ज्यूस के प्रति सम्मान प्रकट करना। किसके प्रति? अपने देवता ज्यूस के प्रति सम्मान प्रकट करना उनका मकसद होता था। तो क्या कह रहा है? ज्यूस का सम्मान, यानी कि ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आइए अगला पैसेज पढ़ते हैं। क्या कह रहा है? मनुष्य एक और तो विज्ञान पर निर्भर होता गया। मनुष्य क्या हुआ भाई लोगों? तो आप कहेंगे मनुष्य एक और तो विज्ञान पर निर्भर होता चला गया और दूसरी ओर उसका लोभ भी क्या हो गया? बढ़ता गया। तो क्या हो गया भाई लोगों? दूसरी ओर उसका लोभ भी बढ़ता गया, उसकी शारीरिक शक्ति भी घटती चली गई। अब दस पांच कोस चलना भी उसके लिए दूभर हो गया। क्यों दूभर हो गया? अब दस, ऐसा नहीं है कि वो चल नहीं सकता, इसका मतलब ये है कि अब उसने उसने क्या हुआ, शारीरिक परिश्रम करना छोड़ दिया। और साइकिलें आ गई, मोटरसाइकिल आ गई, कार आ गई, अब वो इससे चलना पसंद करता है। इसका ये मतलब नहीं है कि उसने चलना छोड़ दिया है। अब इतनी सुख सुविधाओं के साधन आ गए हैं कि वो दस पाँच किलोमीटर भी नहीं चलता है।
उससे अब गर्म, ना गर्मी सहन होती है ना सर्दी। शारीरिक परिश्रम का उसके जीवन से क्या होता जा रहा है, लोप। लोप का मतलब खत्म होता जा रहा है। जैसे आप लोग, हर आदमी बैठे बैठे काम कर रहा है, क्या कर रहा है, बैठे बैठे काम कर रहा है, इतनी फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहा है, ठीक है। अधिकांश काम वह मशीन से करने लगा है, इससे उसका बौद्धिक मतलब बौद्धिक व्यायाम तो बढ़ गया है, यानी कि मेंटल एक्सरसाइज तो हो रही है पर फिजिकल एक्सरसाइज नहीं हो रही है, ठीक है। बौद्धिक व्यायाम ने उसके मस्तिष्क में तनाव पैदा कर दिया है। इस तनाव से क्या जन्म लिया है, अनेक बीमारियों ने जन्म लिया है। इस तनाव से किसने जन्म लिया भाई लोगों, तो आप कहेंगे इस तनाव ने अनेक बीमारियों ने जन्म लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते। किसके साथ मानव की विज्ञान पर निर्भरता बढ़ी है, तो आप कहेंगे मशीन के साथ हाँ, लालच के साथ नहीं, शारीरिक शक्ति के साथ नहीं, मानसिक कमजोरी के साथ नहीं, किसके साथ, मशीन के साथ। मशीन के साथ विज्ञान की, विज्ञान पर उसकी निर्भरता क्या हो गई है भाई लोगों, उसकी निर्भरता बढ़ गई है, ठीक है। विज्ञान, मशीन के साथ उसकी विज्ञान पर निर्भरता बढ़ गई है। मनुष्य की शारीरिक शक्ति क्यों घट गई है, क्योंकि वो शारीरिक क्योंकि वो फिजिकल एक्सरसाइज करता ही नहीं है, वो शारीरिक व्यायाम ही नहीं करता, इसलिए उसकी शारीरिक शक्ति घट गई है। वह दूध घी नहीं खाता, नहीं ये भाई गलत है। वह शारीरिक परिश्रम नहीं करता, ये ठीक है। वह गर्मी सर्दी सहन नहीं कर सकता है, नहीं, उसे अनेक बीमारी हो गई, नहीं। वह शारीरिक परिश्रम नहीं करता, इससे उसकी शारीरिक शक्ति क्या हो गई है, घट गई है। क्या हो गई है भाई लोगों, घट गई है, ठीक है। चलिए आगे आगे बढ़ते हैं। दस कोस भी पैदल चलना मुश्किल हो गया है, क्योंकि क्यों हो गया है, क्योंकि उसने शारीरिक परिश्रम करना छोड़ दिया है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो शारीरिक चल नहीं सकता, पर उसने शारीरिक परिश्रम करना छोड़ दिया है, इसलिए दस पंद्रह किलोमीटर भी चलना मुश्किल हो गया। वह इतना कमजोर है कि पैदल नहीं चल सकता, नहीं भाई ये तो होगा नहीं, इतना कमजोर तो है नहीं। वह गर्मी सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकता, नहीं भाई। वह प्राय बीमार रहता है, नहीं। उसके जीवन से शारीरिक श्रम बिल्कुल गायब हो गया है, इसलिए दस कोस भी पैदल चलना क्या हो गया है, दस कोस भी पैदल चलना मुश्किल हो गया है, क्योंकि उसने शारीरिक व्यायाम करना क्या कर दिया है, छोड़ दिया है। तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो आप कहेंगे डी ऑप्शन, ठीक है। आजकल मनुष्य किस पर निर्भर हो गया है, तो आप कहेंगे आजकल मनुष्य विज्ञान पर निर्भर हो गया है। किस पर निर्भर हो गया है, तो पहले ही पैसेज की पहली लाइन है कि मनुष्य किस पर निर्भर हो गया है, तो आप कहेंगे मनुष्य विज्ञान पर निर्भर हो गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आजकल मनुष्य अधिकांश काम किससे करता है, अधिकांश काम वो मशीन, हाथों से तो करता नहीं है भाई लोगों, हाथों से तो करता नहीं है। विज्ञान के साथ साथ वो किस पर निर्भर हो गया है, ट्रैक्टर से भी नहीं करता, मशीनों से करता है। अधिकांश काम किससे करता है भाई लोगों, अधिकांश काम आजकल मशीन, मस्तिष्क से नहीं कर रहा है। मस्तिष्क से अधिकांश काम वो विज्ञान के साथ साथ मस्त मशीनों का प्रयोग करने लग गया है। विज्ञान के साथ साथ किसका प्रयोग करने लग गया है, विज्ञान के साथ साथ वो मशीनों का भी प्रयोग करने लग गया है। इसलिए वो अपने अधिकांश काम, चाहे वो बाहर जाना हो, चाहे वो चाहे वो बाहर जाना हो, चाहे वो कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना हो, चाहे वो किचन में काम करना हो, चाहे वो कहीं और काम ऑफिस में काम करना हो, तो किससे काम कर रहा है वो? वो मशीनों से काम कर रहा है। आपके घर में भी बहुत सारे इक्विपमेंट्स होंगे भाई लोगों, बहुत सारी मशीनें होंगी। आपकी माता जी भी बहुत सारे काम मशीन से करती होंगी, जैसे दूध रखने के लिए फ्रिज का इस्तेमाल करती होंगी, वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल करती होंगी, मिक्सी का इस्तेमाल करती होंगी, ग्राइंडर का इस्तेमाल करती होंगी, पानी गर्म करने के लिए रॉड का इस्तेमाल करते होंगे, गीजर का इस्तेमाल करते होंगे, बिजली का इस्तेमाल करते होंगे, मोटरसाइकिल, सब मोटरसाइकिल, स्कूटर, कार का इस्तेमाल। तो ये अधिकांश काम किससे हो रहे हैं? तो ये अधिकांश काम मशीनों से हो रहे हैं। किससे हो रहे हैं भाई लोगों? अधिकांश काम मशीनों से हो रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, मनुष्य के संपूर्ण इतिहास में शेर को किसका प्रतीक माना गया है भाई लोगों? शेर को बल का प्रतीक माना गया है। मनुष्य के संपूर्ण इतिहास में भाई लोगों शेर को बल का प्रतीक माना गया है। हम कहा करते थे शेर जैसा बलवान या शेर दिल। शेर को किसका प्रतीक माना गया है? तो आप कहेंगे शेर को बलवान का, बल का प्रतीक माना गया है। जैसे कहते हैं शेर जैसा बलवान है, शेर दिल इंसान है वो। विश्व भर के राज दरबारों में शक्ति के प्रदर्शन के लिए शेर को ढालों, कवचों या प्रदर्शन पटों पर दिखाए। जैसे कोई अपने साथ शेर पाल रहा है, कोई शेर की खाल पर लेके घूम रहा है, तो शेर को बल का प्रतीक माना गया। संभवतः ऐसा इसलिए नहीं किया जाता कि शेर सभी अन्य पशुओं को संघर्ष में हरा देता है, बल्कि ऐसा इस, बल्कि इसलिए किया जाता है कि शेर मनुष्यों में तथा वन्य पशुओं में बहुत आतंक पैदा करता है। शेर क्या करता है कि सभी लोगों में, चाहे वो मनुष्य हो चाहे वो वन्य के जीव में आतंक पैदा कर दिया जाता है, करता है, इसलिए उसकी खालों को, उसके, उसको पालने को आ, वो बलवान समझा जाता था। ठीक है, शेर बिल्ली परिवार के सदस्य हैं। नर शेर मादाओं से अधिक बड़े होते हैं। जो लोग शेरों का शिकार करते हैं वो उनके पद चिन्हों का आकार देखकर बता सकते हैं कि वे नर का पीछा कर रहे हैं या मादा का। यानी कि ये कह रहा है कि पहचान कैसे करेंगे कि फला शेर नर है या मादा है। तो जो लोग शेर का शिकार करते हैं वो क्या करते हैं, उनके पद चिन्ह यानी कि पैरों की जो छाप होती है, पद छाप होती है, उसको देखकर बता देते हैं कि ये जो शेर है वो नर है या मादा है, यानी कि मेल है या फीमेल है। ठीक है, नर के पैर का अगला भाग, यानी कि जो नर का, कैसे पता करेंगे कि जो नर का पैर है उसका अगला भाग मादा के, यानी कि मादा शेर से क्या होता है, बड़ा होता है। क्या होता है भाई लोगों? बड़ा होता है नर शेर के पैर का अगला भाग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या कह रहा है, राज दरबारों में शेर के चिन्ह का प्रयोग क्यों किया जाता था? शेर के चिन्ह का प्रयोग शक्ति प्रदर्शन, क्योंकि शेर का मतलब होता है बलवान, न्याय प्रदर्शन करने के लिए नहीं भाई, शक्ति प्रदर्शन करने के लिए। किसके लिए? लोगों को डराने के लिए नहीं, लोगों पर शासन करने के लिए नहीं, शक्ति प्रदर्शन करने के लिए शेर के चिन्ह का, किसका, शेर के चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि शेर का चिन्ह किसका प्रतीक माना जाता है? बल का प्रतीक माना जाता है। ठीक है, बल का प्रतीक माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
शेर के शिकारी नर या मादा की पहचान कैसे करते हैं? तो उसकी पद चिन्ह देखकर, उसके पैरों की छाप देखकर नर या मादा की पहचान करते हैं। तो आप क्या कहेंगे पद चिन्ह के आकार से, क्योंकि नर का जो पैर का अगला हिस्सा होता है वो मादा से क्या होता है, बड़ा होता है, इसलिए पद चिन्हों का देखकर वो उसकी पहचान करते हैं। आगे क्या रहा है, शेर को बल का प्रतीक क्यों माना गया है? क्योंकि वह सभी मनुष्यों में, सभी पशुओं में क्या पैदा करता है? तो आप कहेंगे आतंक पैदा कर देता है। क्या पैदा कर देता है? वह आतंक पैदा कर देता है। तो शेर बल का प्रतीक माना गया है क्योंकि ये सभी में आतंक पैदा करता है। ठीक है, आगे क्या रहा है, डैश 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 शेर संघर्ष में सभी अन्य पशुओं को हरा देता है। यहाँ संघर्ष का अर्थ क्या है? तो आप कहेंगे संघर्ष का अर्थ होता है लड़ाई, पीछा करना नहीं होता, मारना नहीं होता, शिकार करना नहीं होता। संघर्ष का मतलब होता है लड़ाई। संघर्ष करना, एक दूसरे से संघर्ष करना, यानी कि एक दूसरे से लड़ाई करने में वो सभी को क्या कर देता है, चाहे वो मनुष्य हो चाहे पशु हो, सबको क्या कर देता है, मार देता है। शेर संघर्ष या संघर्ष का आशय है, संघर्ष का आशय है यहाँ पर लड़ाई। ठीक है, आगे क्या रहा है, शेर दिल मुहावरे का अर्थ है, शेर का शेर दिल मुहावरे का अर्थ मतलब है बलवान दिल, क्योंकि शेर का अर्थ ही क्या है भाई लोगों, तो आप कहेंगे शेर का अर्थ है बलवान। शेर का अर्थ क्या है? बलवान। कमजोर दिल, गरम दिल, कठोर दिल नहीं, बलवान दिल। क्योंकि शेर का मतलब क्या होता है? शेर का मतलब होता है बलवान दिल। ठीक है, चलिए अगला पढ़ते हैं, अगला पैसेज पढ़ते हैं भाई लोगों। अगला जो लास्ट है, इसके बाद आप सभी को रुके रहना है क्योंकि आपकी मेंटल एबिलिटी, मानसिक योग्यता की क्लास शुरू होगी, जिसके 40 क्वेश्चंस आपको करने हैं भाई लोगों। ठीक है, तो इसके बाद तक आपको क्या करना है, रुके रहना है। इसके बाद आपके 40 क्वेश्चन मेंटल एबिलिटी की क्लास में होगी। कह रहा है पेंगुइन नामक पक्षी पृथ्वी पर नहीं बल्कि अंटार्कटिक वृत्त पर रहती है। कहाँ रहती है? अंटार्कटिक वृत्त, वृत्त पर। वह उड़ती नहीं है। क्या नहीं करती वह पेंगुइन? क्या होती है? उड़ नहीं पाती है, बल्कि समुद्र में गोता लगाती है। पेंगुइन जाड़े में समुद्र में जाती है और वसंत में तट पर आ जाती है। पेंगुइन बहुत अच्छे माता पिता है। क्यों है? क्योंकि ये दो बच्चे ही रखते हैं। कह रहा है पेंगुइन बहुत अच्छे माता पिता है। क्यों माता पिता है? क्योंकि ये सिर्फ दो बच्चे पैदा करते हैं। ठीक है, ये सिर्फ दो ही बच्चे देते हैं। ये अपना घर जमीन पर बनाती है। जब ये जब ये जब भोजन खोजने जाती है तो दूसरे पेंगुइन पे अपने बच्चों को छोड़ जाती है। यानी कि जिस प्रकार माता पिता कहीं बाहर जाते हैं और अपने बच्चों को अपने पड़ोसी को छोड़ जाते हैं, उसी प्रकार जब पेंगुइन भोजन की खोज में जाती है तो अपने दोनों बच्चों को किसी दूसरी पेंगुइन को सौंप जाती है संभालने के लिए। ये वसंत में अपना बच्चा देते हैं, इनके बच्चों को गर्मी में पंख आ जाते हैं। पंख आ जाने पर पेंगुइन जाड़े में इन्हें समुद्र में छोड़ देते हैं कि भैया अब तुम भी अपना खाना वाना ढूंढ लो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, पैसेज बढ़ते हैं। पैसेज नंबर, क्वेश्चन नंबर 76।
पेंगुइन के लिए कौन सी बात असत्य है? उड़ना, तैरना, चलना, दौड़ना। उड़ नहीं सकती पेंगुइन, क्या नहीं कर सकती? तो आप कहेंगे पेंगुइन उड़ नहीं सकती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पेंगुइन किस महीने में समुद्र में जाते हैं? तो आप कहेंगे पेंगुइन सर्दियों में जाते हैं। पेंगुइन समुद्र में कब जाते हैं? तो आप कहेंगे पेंगुइन सर्दियों में समुद्र में जाते हैं और वसंत पर क्या करते हैं? तट पर आ जाते हैं। पेंगुइन जाड़े में क्या हो जाते हैं? समुद्र पर जाते हैं और वसंत ऋतु में क्या हो जाते हैं? तट पर वापस आ जाते हैं। पेंगुइन क्या खाते हैं? फल फूल, कंदमूल, मछली, कीड़े मकोड़े या समुद्री वनस्पति। तो समुद्र में जाते हैं तो समुद्री वनस्पति खाएंगे। क्या खाएंगे? समुद्री वनस्पति खाएंगे। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। पेंगुइन बहुत अच्छे माता पिता हैं, क्यों है? क्योंकि ये सिर्फ दो ही बच्चे देते हैं और हम दो हमारे दो का नारा चरितार्थ करते हैं। तो ये सिर्फ दो ही बच्चे देते हैं, इसलिए ये बहुत अच्छे माता पिता हैं। पेंगुइन भोजन की तलाश में कहाँ जाती है? तो पेंगुइन ना तो धरती पर जाती है, ना नदी में जाती है, ना द्वीप पर जाती है, समुद्र तथा पहाड़ पर, समुद्र में ये अपने भोजन की तलाश में जाती है। तो प्यारे बच्चों, ये थे आपके 20 क्वेश्चन मैथ के और 20 क्वेश्चन आपके लैंग्वेज के। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ, आपकी मानसिक योग्यता क्लास शुरू करने से पहले जल्दी से सभी लोग कमेंट करके बताओ कि 40 में से कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं, 40 में से कितने मार्क्स बन रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताओ कहाँ कहाँ आप लोगों ने गलती करी है, कहाँ कहाँ गलती करी है और कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दो भाई लोगों।
हेलो हेलो ओके बच्चों, गुड इवनिंग एवरीवन, शुभ संध्या सभी को, राम राम, राधे राधे, जय हनुमान, गुड इवनिंग, जय भीम। ओके भाई, जय Bhim, good evening, good evening, शुभ संध्या।
सर मैंने लाइक कर दिया है, ओके थैंक यू एवरीवन। बेटा आपसे बस यही रिक्वेस्ट रहती है कि वीडियो को हमेशा लाइक जरूर करें। और आपको जैसे कि आपके सर ने बता दिया होगा, विवेक सर ने, कि अगर आप चाहते हैं कि अभी एग्जाम के अंदर एक हफ्ता बचा है, 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन, एक महीना बचा है, तो 25 मॉक टेस्ट की सीरीज जो है, 25 मॉडल पेपर की सीरीज है जो ऑलरेडी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, जहां पर आपको 25 मॉक टेस्ट मिल रहे हैं, जहां पर आप 25 मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस कर सकते हैं, 25 मॉक टेस्ट की पीडीएफ मिल रही है और 25 मॉक टेस्ट का लाइव सॉल्यूशन भी आपको रिकॉर्डेड मिल रहा है। तो अगर आप अभी भी मिस कर रहे हैं, अभी भी आपने नहीं लिए हैं, तो वो सीरीज हमने मात्र 399 में, यार 400 रुपए में क्या आता है, 400 रुपए में आपको कंप्लीट सीरीज हम दे रहे हैं, जो एग्जाम तक आप बेझिझक बेझिझक जितना चाहो उतनी बार मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो, पीडीएफ फाइल का प्रिंट निकाल सकते हो, वीडियो सॉल्यूशन जितनी बार चाहो आप देख सकते हो। वो सीरीज हमारे एंड्रॉइड ऐप में दी जा रही है। एंड्रॉइड ऐप का लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा या नीचे दिए गए नंबर के ऊपर आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। सीरीज ले लीजिए, 25 मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस कर लो ताकि एग्जाम में कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, चलिए तो हम बात करेंगे मानसिक योग्यता के बारे में, मेंटल एबिलिटी के बारे में। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, आपका रोल नंबर जो भी है, जो भी रोल नंबर है आपका एक्स वाई जेड, वो आपको लिख देना होता है, फिर आपका नाम और आपके साइन। ठीक है बेटा, यहां तक समझ में आ गया। वीडियो को लास्ट तक, हाँ वीडियो को लास्ट तक, जय, जय श्री राम, जय श्री राम बेटा, जय श्री राम। वीडियो को लास्ट तक देखना है सभी को। सर 22वां मॉडल पेपर कब होगा? बाईसवां, बाईसवां तो हो चुका है। आप क्या मांग रहे हो, 22वें की पीडीएफ मांग रहे हो क्या? लाइट सामने है, आपके कमेंट इतने साफ नहीं आ रहे, एक्चुअली दिक्कत आ रही है। सर मैंने भी लाइक कर दिया है। महामैराथन, महामैराथन भी स्टार्ट करते हैं आपकी, जल्द से जल्द स्टार्ट करनी है। देखो हमारा वीडियो का लक्ष्य कम से कम 1000 बच्चे लाइव आ जाओ, लाइक कर लो, शेयर कर लो, ठीक है। स्टार्ट करेंगे मेंटल एबिलिटी। लास्ट में आपको अपना स्कोर बताना है और हर बच्चे का मुझे कमेंट चाहिए हर किसी प्रश्न के ऊपर, ठीक है। स्टार्ट करें। You are the best teacher, thank you everyone, जय श्री राम। आजकल बच्चे जो है ना ऐसे नहीं बोलते good evening, good morning, good afternoon, mostly बच्चे बोलते हैं जय श्री राम, क्योंकि राम मंदिर बन रहा है उनके लिए, है ना।
राम मंदिर बन रहा है हमारे लिए, तो इसलिए जय श्री राम बोल रहे हैं। खैर कोई बात नहीं बेटा, ये भी चीज बहुत ही अच्छी बात है कि आप राम को मानते हो, लेकिन जहां पढ़ाई की बात आती है वहां पर हमें पढ़ाई पर भी फोकस पूरा करना चाहिए, ठीक है। जिस प्रकार से हम इन सब बातों पे फोकस करते हैं उतना फोकस हमें जो है हमारी पढ़ाई के ऊपर भी कंप्लीट करना चाहिए, जिससे कि हमारी पढ़ाई भी जो है पीछे ना रहे, है ना। चलिए सबसे पहले चैप्टर का नाम बता दीजिए भाई, मोस्टली बच्चों ने बताना स्टार्ट भी कर दिया है। चैप्टर का नाम है ओड वन आउट। नाम क्या है? ओड वन आउट, जिसको हिंदी में कहते हैं असंगत को छांटना। सबसे पहले प्रश्न का उत्तर क्या होगा, कोई बच्चा मुझे बताएगा? कोई बच्चा मुझे बताएगा कि सबसे पहले प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सर आप मेरे फेवरेट हो, ओके थैंक यू। देखिए सबसे पहले का सही उत्तर होगा बी। क्या होगा? बी होगा। लॉजिक क्या है? What is the logic behind the B? Logic ये है कि यहां पर लाइंस दी गई हैं, यहां पर भी लाइंस हैं, यहां पर भी लाइंस हैं, लेकिन यहां पर लाइंस नहीं है। हम बात करेंगे दूसरे प्रश्न के बारे में। बेटा मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द 15 मिनट में, 20 मिनट में, 25, 30, 35, जितना जल्दी हो सके इस मानसिक योग्यता को खत्म कर लेंगे, क्योंकि मुझे पता है कि आपके लिए हर एक सेकंड महत्वपूर्ण है। और आपके फोन के अंदर यदि आपके पास वाईफाई नहीं है तो आपके फोन के अंदर इंटरनेट भी इतना ही मिलता होगा कि आप एक डेढ़ घंटे का वीडियो देख सको, है ना। लेकिन फिर भी आप लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। एंड मैं यही उम्मीद करता हूं कि आपका सिलेक्शन पक्का हो जाए, ठीक है। चलिए अगर दूसरे प्रश्न की बात करें, इसका सही उत्तर क्या होगा बेटा बताइए, इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा बी। इसका सही उत्तर क्या होगा? बी होगा। रीजन क्या है? यहां पर फोर साइड्स है, यानी कि चार भुजाएं हैं। कितनी है? चार। और यहां पर, यहां पर और यहां पर चार, यहां पर पांच, यहां पर चार, यहां पर पांच, यहां पर चार। अब एक चीज सामने आती है कि बाहर वाली संख्या में से अंदर वाली संख्या को माइनस करते हैं तो वन आता है, बाहर वाली संख्या में से अंदर वाली को माइनस करते हैं तो माइनस का वन आता है, बाहर वाली संख्या में से अंदर वाली माइनस करते हैं तो वन आता है, बाहर वाली में से अंदर वाली संख्या को माइनस करते हैं तो वन आता है। बाकी सब में वन आ रहा है, लेकिन यहाँ पर माइनस का वन आ रहा है। इस कारण से क्या हुआ, दूसरे का बी मेरा उत्तर हो गया। हम सॉल्व करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन को। क्या कहता है third number question? Good evening.
हाँ, Model Paper नंबर 21 से लेकर के 29 तक की पीडीएफ फाइल जो है वो आज रात को किसी भी हालत में एनी how upload हो जाएगी। एंड मैं कोशिश करूंगा कि जैसे ही ये Model Paper पूरा हो जाए इसके बाद ही मैं आपको पीडीएफ फाइल बना करके दे दूंगा, ठीक है बेटा। देखिए वीडियो को लास्ट तक देखना है। बताइए कौन कौन बच्चा वीडियो को लास्ट तक देखने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि आज और कल दो दिन से सर्दी इतनी बढ़ गई है ना, आपकी आपके वहां का मुझे पता नहीं है, लेकिन मेरे यहाँ पर पश्चिमी राजस्थान के अंदर इतनी भयंकर बढ़ गई है कि मतलब हाथ पैर वर्क नहीं कर रहे हैं, यहां तक कि पूरी बॉडी काम नहीं कर रही, इतना सोच लो। हेडेक कर रहा है, जुकाम हो रही है, बुखार आ रहा है, वीकनेस है बॉडी में, खाना खा नहीं पा रहे हैं, सो नहीं पा रहे हैं। बट है ना, एक जब सो मतलब जब सोने को जाते हैं ना तो सोचते हैं कि यार अभी कितना समय बचा है, दस दिन ही तो है, थोड़ा बच्चों के लिए मेहनत कर लेते हैं। तो जैसे तैसे कुछ बुखार की गोली, जुकाम की गोली, है ना, हेडेक के लिए जो आती है मेडिसिन वो लेकर के, हॉट वाटर पी के, जैसे तैसे मतलब अपने आप को ये कहते हैं कि चलो यार थोड़ा बच्चों के लिए मेहनत कर लेते हैं यार। फिर इसके बाद तो बच्चे भी नहीं बोलेंगे कि सर हमारे लिए ये ले आओ वो ले आओ, क्योंकि फिर नेक्स्ट सेशन का स्टार्ट होगा, नेक्स्ट सेशन पूरा एक साल बाद होगा। तो हम जैसे तैसे खुद को खींच रहे हैं बेटा, हमारे अंदर इतनी शक्ति नहीं है कि हम आपको पढ़ा पाए, लेकिन फिर भी हम हार नहीं मान रहे। तो हम आपसे ये चाहते हैं कि अगर हम आपके लिए इतना कर सकते हैं तो आप खुद के लिए तो बहुत कुछ कर सकते हो, आप खुद के पेरेंट्स के लिए बहुत कुछ कर सकते हो, आप खुद के गांव के लिए बहुत कुछ कर सकते हो। क्योंकि जब आपका नवोदय में सिलेक्शन होगा, सैनिक में सिलेक्शन होगा, तो आपका नाम रोशन होगा, आपके नाम के कारण आपके पापा का नाम, मम्मी का नाम रोशन होगा, आपके मम्मी पापा के नाम के कारण आपके गांव का नाम रोशन होगा, और आपके गांव के नाम के कारण जिला, राज्य, देश, हम इसी प्रकार से तो बढ़ते हैं आगे। तो कोशिश करो कि जितना हो सके खुद को कंटेस्ट करो। एग्जाम बहुत पास है, बहुत पास है, सिर के ऊपर आके बैठा है, लेकिन आंधी क्या है तूफान मिले, चाहे जितने व्यवधान मिले, बढ़ना ही अपना काम है, बढ़ना ही अपना काम है। ठीक है बेटा, चलिए हम सॉल्व करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन को। कुछ आ, कुछ एक यूजर्स, मैं वो, मैं उनको है ना बच्चा नहीं बोलूंगा, यूजर्स हैं जो कहते हैं कि सर आप पढ़ाने से ज्यादा बकवास करते हैं। तो मैं उनसे बस यही कहना चाहूंगा कि मैं बच्चों को पढ़ाता हूं, मैं मेरे से बड़े लोगों को नहीं पढ़ाता। और जब बात बच्चों को पढ़ाने की आते हैं ना, तो वहां पर बच्चों का कॉन्फिडेंस, बच्चों का मोटिवेशन बहुत महत्वपूर्ण होता है। जब हम बच्चों को एक एक घंटा पढ़ाते हैं, यार एक आज बहुत बहुत ही बड़ा व्यक्ति जो होता है ना, जो ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ता है, वो भी कंसिस्टेंटली कंटिन्यूअसली एक एक घंटे पढ़ नहीं पाता। लेकिन ये बच्चों की हिम्मत तो देखो, दो दो घंटे पढ़ लेते हैं एक साथ में। कैसे? मोटिवेशन है, कॉन्फिडेंस। तो वो कॉन्फिडेंस और मोटिवेशन भी बच्चों को साथ में देना जरूरी होता है। तो मैं पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सिर्फ बच्चे को ये मत बोलो कि तू एक घंटे पढ़ ले, दो घंटे पढ़ ले, यार वो पढ़ लेगा, उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है, बट आपको सपोर्ट करना पड़ेगा, मोरल सपोर्ट करना पड़ेगा, आपको उसका हौसला बढ़ाना पड़ेगा, कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा। तो वो बच्चा बुखार में भी पढ़ लेगा, वो बच्चा जुकाम में भी पढ़ लेगा, वो बच्चा विपरीत परिस्थितियों में भी पढ़ लेगा, लेकिन आपको उसका हौसला बढ़ाना पड़ेगा, आपको उसको सपोर्ट करना पड़ेगा, तो ही वो बच्चा सक्सेस हो पाएगा, निकल पाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। बात करेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन को। क्या कहता है, कितने हैं? One two three, one two three, one two three, one two three, कोई चेंज नहीं है। अगर चेंज नहीं है तो सर चेंज कहां है? चेंज यहां है। उत्तर क्या होगा? बी होगा। Reason, small, larger and largest. ये छोटा है, ये उससे बड़ा है, ये सबसे बड़ा है। छोटा उससे बड़ा और बड़ा, छोटा बड़ा उससे बड़ा। लेकिन यहां पर सब इक्वल है, सब एक जैसे हैं, same, two copy. So B is the answer. हम बात करेंगे फोर्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में, चौथे प्रश्न के बारे में। क्या कहता है चौथा प्रश्न? फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? A five, B six, C eight, D eight. यहां पर लॉजिक क्या कहता है कि ए की पोजीशन है वन, वन के अंदर फोर ऐड कर लो। बेटा कुछ भी लॉजिक हो सकता है ना। एक सेकंड, कॉल आ रहा है। हाँ हरीश, हाँ स्टूडियो, हम्म ठीक ठीक। तो आ, मैं ये कह रहा था कि कोई भी लॉजिक कहीं से भी उठ के आ सकता है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं मानसिक योग्यता की, मेंटल एबिलिटी की। दिखने में बड़ी आसान है, ए यूं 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 कर लेंगे, बट जब 40 प्रश्नों में एक दो प्रश्नों में जब बच्चा रुकता है ना, तो फील होता है कि काश की थोड़ा इसकी प्रैक्टिस कर लेता, काश की थोड़ा पढ़ लेता, काश की थोड़े मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर लेता, काश की थोड़े मॉडल पेपर की वीडियोस देख लेता, काश की मॉडल पेपर का पीडीएफ निकाल करके उसको थोड़ा प्रैक्टिस मार लेता, तो एक दो प्रश्न ना करते। और मेरिट आपको पता है कि एक एक दो दो प्रश्नों के ऊपर जाकर के रुक जाती है। ठीक है, तो अब यहां पर लॉजिक क्या काम करता है? ए आता है पहली पोजीशन के ऊपर, उसके अंदर हमने चार ऐड कर दिया। बी आता है दूसरी पोजीशन के ऊपर, उसके अंदर हमने चार ऐड कर दिया। सी आता है थर्ड नंबर की पोजीशन के ऊपर, उसके अंदर चार ऐड करोगे तो क्या आएगा? सात आएगा। यहां पर डी, डी आता है चौथी के ऊपर, उसके अंदर चार ऐड कर लो, आठ आएगा। तो बेटा बाकी सबके अंदर चार ऐड करने पर मैच कर रहा है। यहां पर चार ऐड किया छह आ गया, यहां पर चार ऐड किया सात आ रहा, लेकिन मतलब सात होना चाहिए लेकिन आठ आ रहा है।
सी हमारा आंसर होगा। क्या होगा? सी हमारा आंसर होगा। देखिए पीडीएफ फाइल 21 से लेकर के 29, क्योंकि देखो Model Paper नंबर 1 से लेकर 20 तक की पीडीएफ आई होप कि सभी बच्चों को मिल चुकी है, किसी को ऐसा दिक्कत नहीं होगी कि सर पीडीएफ नहीं मिली, और मेरे ख्याल से मोस्टली बच्चों ने उसका प्रिंट आउट भी निकाल लिया। अब बात करते हैं 21 से लेकर के 29 तक की पीडीएफ, वो आज रात्रि 12 बजे के बाद यदि आपको ना मिली, यदि आपको ना मिली तो ये समझ लो कि सबको रिफंड डाल दूंगा, ठीक है। अगर 21 से लेकर के 29 तक की पीडीएफ फाइल आज रात्रि 12 बजे तक यदि आपको नहीं मिली तो सारे बच्चों को ऑटोमेटिक उनका रिफंड मिल जाएगा। ओके, ठीक है, ये वीडियो रिकॉर्ड कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, भले जो कर लेना, आज रात को 12 बजे मिल जाएगी, ठीक है। क्योंकि अभी हाल फिलहाल हमारा काम क्या है, पढ़ाई करना है, ठीक है, वो बात हो चुकी है। बार बार एक ही बात को रिपीट करने से क्या होता है, डिस्टर्ब होता है, है ना, डिस्टर्ब होता है। तो दूसरे चैप्टर का नाम है सिमिलर फिगर्स। क्या नाम है? सिमिलर फिगर्स, यानी कि समान आकृति। क्या नाम है? सिमिलर फिगर्स, यानी कि समान आकृति। ये क्या कहता है? एक जैसी आकृति कौन सी है, सेम आकृति कौन सी है, वो हमें दिखानी है। तो क्या होगा, यहां पर दो सर्किल है, यहां पर एक सर्किल है, नीचे सर्किल नहीं है, यहां पर भी सर्किल नहीं है। अब बी या सी में से क्या होगा, यहां पर इन दोनों के ऊपर चेक कर लो, सेम है, यहां पर मैच कर रहा है, यहां पर भी मैच कर रहा है, ठीक है। यहां पर क्या चीज है, क्या ये चीज यहां पर है? नहीं है। यहां पर है? हाँ जी है। ओनली ऑप्शन सी बचा है, तो क्या होगा, पांचवे का सी होगा। क्या होगा? सी होगा। 1050 बच्चे देख रहे हैं एंड लगभग 1400 बच्चों ने लाइक किया है, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बच्चों ने लाइक कर दिया है। आप सभी बच्चे पूरा देखेंगे और कंप्लीट वीडियो वॉच करके सारे प्रश्नों के उत्तर मुझे देंगे कमेंट सेक्शन में। हम बात करेंगे छठे प्रश्न के बारे में, सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। क्या कहता है छठा प्रश्न? छठा प्रश्न ये कहता है कि यहां पर एक स्क्वायर है। क्या यहां पर स्क्वायर है? स्क्वायर का मतलब होता है वर्ग, जो बच्चे हिंदी मीडियम से हैं। तो ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, ठीक है। यहां पर क्या है? ट्रायंगल है, यहां पर भी ट्रायंगल, यहां पर भी ट्रायंगल, यहां पर भी ट्रायंगल, मैच कर रहा है। ये फिगर मैच कर लो, ये आकृति क्या यहां पर है? नहीं है, बाकी हर जगह है। यहां पर ये चीज देख लो, यहां पर है लेकिन यहां पर नहीं है, तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? छठे का सी हमारा उत्तर होगा। हम बात करेंगे सातवें प्रश्न के बारे में, सेवंथ नंबर क्वेश्चन के बारे में। क्या कहता है?
पहले इसके ऊपर फोकस कर लो। यहां पर ये चीज है क्या? नहीं है। यहां पर है, यहां पर है, यहां पर भी है, ठीक है। इस साइड आते हैं, यहां पर मैच कर रहा है, यहां पर मैच कर रहा है क्या? नहीं कर रहा। यहां पर भी कर रहा है, यहां पर भी कर रहा है। इसके बीच में कुछ ऐसा है क्या? नहीं है, लेकिन यहां पर ये कुछ एक्स्ट्रा में दे दिया गया है। तो क्या होगा? सातवें का डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्या होगा? सातवें का डी एकदम सही उत्तर होगा। ठीक है, सॉल्व करेंगे एट्थ नंबर क्वेश्चन को, आठवें प्रश्न को। ये क्या कहता है? यहां पर इसके ऊपर फोकस कर लो, यहां पर है, यहां पर है, यहां पर मैच नहीं करेगा। हम बात करेंगे इसके बाद ये चीज लाइन घूमी, फिर घूमी और फिर घूमी, यहां पर घूम रही है, यहां पर घूम रही है, यहां पर भी घूम रही है, ठीक है। और आगे देखेंगे लास्ट वाली लाइन, पहले इधर, फिर सीधी हुई, फिर घूमी, यानी कि दो बार फोल्ड हो रही है। यहां पर ये बिल्कुल घूम ही रही है, मतलब फोल्ड नहीं हो, इस प्र, इस प्रकार से कोई फोल्ड नहीं हो रहा है। ये तो बिल्कुल बिल्कुल यूं आ रही है सीधी। तो ऑप्शन कौन सा मैच करेगा? ए मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा? ए मैच करेगा। ये है थर्ड चैप्टर, ये है थर्ड चैप्टर यानी कि थर्ड पार्ट, थर्ड भाग। नाम क्या है? पैटर्न कंप्लीशन, आकृति पूरक, ठीक है। यहां पर हमें लाइन को ड्रॉ करना है, यहां पर लाइन ड्रॉ कर दी, यहां पर ड्रॉ कर दी। अब देखिए यहां पर दो डॉट है तो, तो हमने दो डॉट यहां पर भी बना लिए। अभी जो रेड कलर है, लाल कलर वाली, इसके इस फिगर के ऊपर फोकस करो, इस आकृति के ऊपर फोकस करो। यहां पर दो डॉट है, यहां पर डॉट नहीं है, यहां पर एक लाइन है सीधी, यहां पर कंप्लीट लाइन नहीं है और यहां पर भी कंप्लीट लाइन नहीं है। सारे ऑप्शन रॉन्ग, तो ए हमारा पीछे बच गया जो कि सही उत्तर है। हम सॉल्व करेंगे नेक्स्ट हमारे प्रश्न के बारे में क्या कहता है। लाइन को हमने ड्रॉ किया तो यहां पर कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? डी ऑप्शन हमारा मैच करेगा। यहां पर कौन सा मैच करेगा? डी ऑप्शन हमारा मैच करेगा, ठीक है। हम बात करेंगे इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन के बारे में। क्या हुआ है देखो, यहां पर इसको हमने आई थिंक it's so कि 45 डिग्री के ऊपर रोटेट किया है। कितने पे? 45 डिग्री पे घुमा दिया है। इसको भी 45 पे घुमा के नहीं यहां ले आओ, ठीक है। एक चीज और, एक चीज और यहां पर हमें सोचनी है। सोचनी क्या है कि हम घुमा किसको रहे हैं? पूरे को घुमा ले तो पूरे को घुमाओगे तो ये इस प्रकार से मैच करेगा, लेकिन वो तो मैच नहीं करेगा, है ना।
ऐसे मैच नहीं करेगा, इसको है ना सेम एज it is घुमा लो। तो ये हमने घुमा लिया और ये कुछ इस प्रकार से था और ये मैच करेगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा? ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। हम बात करेंगे ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में, बारहवें प्रश्न के बारे में। यहां पर एक चीज सोचने वाली है कि जो चीज यहां पर है वही चीज उल्टी करके यहां पर लगा ली, तो जो चीज यहां है उसी चीज को यहां पर उल्टी करके लगा लो, ठीक है ना, क्योंकि यहां पर ये लाइन और ये लाइन दोनों क्या है, एक दूसरे के पैरेलल है, मतलब कि समांतर है, तो ये भी दोनों एक दूसरे के पैरेलल यानी कि समांतर होगी। तो यहां पर ये उल्टी लाइन है, यहां पर तो लाइन ही नहीं है, तो ये दो ऑप्शन तो सीधे रॉन्ग हो गए। अब यहां पर देखिए, मुझे बीच में कोई लाइन नहीं चाहिए, यहां पर कोई लाइन की रिक्वायरमेंट है क्या? नहीं है, तो ट्वेल्थ का भी हमारा सही उत्तर होगा। हम बात करेंगे फोर्थ चैप्टर के बारे में। फोर्थ चैप्टर का नाम है सीरीज कंप्लीशन। बेटा नाम लिख दीजिएगा, याद कर लीजिएगा। इसको कहा जाता है सीरीज कंप्लीशन, मतलब कि श्रृंखला पूर्ति। ठीक है, क्या कहता है कि देखो पहले यहां पर क्या हुआ, एक लाइन थी इस प्रकार से, फिर एक लाइन और यहां पर बढ़ी, फिर एक लाइन नीचे वाली बढ़ी, तो अब एक क्या होगा, यहां बढ़ा लेते हैं ना, क्या फर्क पड़ता है, है? क्या ही फर्क पड़ जाएगा। तो जब बढ़ा लेंगे तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, ऑप्शन नंबर डी मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा, थर्टींथ का डी हमारा सही उत्तर होगा। क्या होगा, डी हमारा सही उत्तर होगा। हम बात करेंगे फोर्टींथ नंबर क्वेश्चन के बारे में। पहले एक रेक्टेंगल था सीधा, फिर एक और ऐड हुआ, फिर एक और ऐड हुआ, ये देखो ना, फिर इसके नीचे एक और ऐड कर लो, वन टू थ्री फोर। ठीक है, यहां पर वन टू थ्री फोर तो है, लेकिन ये देखो पीछे जा रहा है। भाई साहब पीछे थोड़े ना जाना है, यहां तक, यहां से यहां होता तो अपना उत्तर हो जाता है। यहां पर वन टू थ्री फोर फाइव हो गया, यहां पर वन टू थ्री फोर फाइव हो गया, यार कुछ तो क्वांटिटी में मतलब कि फेल हो जाते हैं, तो बी अपना उत्तर रह गया। चलिए हम बात करेंगे फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन के बारे में, पंद्रहवें प्रश्न के बारे में। क्या हो रहा है, इसको हमने नाइंटी, नाइंटी पे घुमा रहा है क्या? नहीं, नाइंटी पे नहीं, वन एटी डिग्री पे, एक सौ अस्सी डिग्री पे जब पूरा घूम जाएगा ना, ऐसे घूमने के बाद एक लाइन इसकी बढ़ा ली है ना, यहां पर ऊपर की साइड एक लाइन बढ़ा ली, फिर क्या किया, फिर से इसको वन एटी पे रोटेट कर लिया, एक सौ अस्सी पे फिर से घुमा लिया, घुमाने के बाद एक लाइन और बढ़ा ली, फिर से इसको एक सौ अस्सी पे घुमा लेते हैं ना, क्या फर्क पड़ता है, हम भी घुमा सकते हैं, यहां एक लाइन और बढ़ा लेंगे, तो कौन सा उत्तर मैच करेगा, ये मैच करेगा नहीं, ये मैच करेगा नहीं, यहां पर पांच लाइनें हैं, मैच नहीं करेगा, तो कौन सा मैच करेगा, बी ऑप्शन हमारा पंद्रहवें का मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा, बी मैच करेगा, गुरुजी बी मैच करेगा। चलिए सोलहवां प्रश्न सॉल्व करेंगे। सिक्सटींथ नंबर क्वेश्चन हमें क्या कहता है, यहां पर जोड़ का चिन्ह है, यानी कि पॉजिटिव का साइन है, ये साइन पहले नीचे आ गया, फिर यही जोड़ का चिन्ह और नीचे आ गया। तो अब क्या, अब इसके नीचे तो कुछ है नहीं, तो उसी क्योंकि ये चीज क्या है, सीरीज है, तो क्या करेंगे, रिपीट कर लेंगे, इसी को ऊपर लेके चले जाएंगे, नीचे कुछ है नहीं ना तो ऊपर ले जाएंगे, तो जोड़ का चिन्ह वापस ऊपर पहुंच जाएगा। अब देखिए यहां पर ऊपर क्या है, मल्टीप्लाई, यहां पर भी मल्टीप्लाई, दो ऑप्शन तो सीधे गए। फिर देखना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, पूरी सीरीज को सॉल्व कर लेते हैं। अरे पूरी सीरीज सॉल्व मत करो यार, सिंपल सा एक लॉजिक लगाओ कि जहां पर जो ऑप्शन रॉन्ग हो रहा है, एक स्टेप लेते ही चेक करो कि भाई कौन सा ऑप्शन रॉन्ग हो रहा है, काट दो। अगर एक से ज्यादा ऑप्शन पीछे बच रहे हैं तो फिर से एक स्टेप और ले लो, जैसे कि मैं अभी ले रहा हूं, पहला स्टेप ये था, सेकंड स्टेप ये है, पहले यहां लेके आए, फिर इसको ऊपर लेके गए, तो अब इसको नीचे लाएंगे, बीच में लाएंगे। अब देखो ट्रायंगल, बीच में ट्रायंगल है क्या, यहां पर बीच में ट्रायंगल है, यहां पर बीच में ट्रायंगल नहीं है, ये भी रॉन्ग, बी भी रॉन्ग हो गया, सी भी रॉन्ग हो गया, डी भी रॉन्ग हो गया, तो भाई साहब एक ही तो बचा है ए। अब नेक्स्ट स्टेप चेक करने की जरूरत है ही नहीं, क्यों फालतू का समय खराब करें, उत्तर आ गया है ना, ठीक है। चलिए तो इसी प्रकार से हम बात करेंगे पांचवें चैप्टर के बारे में, पांचवें पार्ट के बारे में, जिसका नाम है, चैप्टर का नाम है एनालॉजी। एनालॉजी जिसको हम लोग सिंपल भाषा में रिलेशनशिप वाले क्वेश्चंस भी बोलते हैं, हम बोलते हैं रिलेशनशिप क्वेश्चंस, ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं वर्गीकरण, वर्गीकरण या फिर संबंध वाले प्रश्न। हम क्या बोलते हैं, संबंध वाले प्रश्न। जो रिलेशन यानी कि जो संबंध इन दोनों के बीच में है, वही रिलेशन, वही संबंध इनके मध्य में, इनके बीच में भी होगा, वो अपने को बताना है। अब कैसे बताएंगे, जैसे कि इन दोनों के बीच में क्या क्या हो रहा है फर्क, क्या चेंजेस आ रहे हैं। चेंज ये आ रहा है कि इसको हमने 90 डिग्री पे रोटेट किया, कितने पे रोटेट किया, 90 डिग्री पे। अब बच्चे पूछेंगे सर 90 कैसे हुआ, आपको कैसे पता कि 90 हुआ? तो, तो बेटा देखो, पहले ये जो लाइन है ना, ये लाइन पहले ऐसे थी, पहले ये लाइन ऐसी थी, अब ये लाइन कैसी है, ऐसी। तो अब इन दोनों के बीच में क्या चेंज आया, पहले लाइन ऐसी थी, अब लाइन ऐसे है, तो बीच में कोण कितना बन रहा है, 90 डिग्री का। तो ओवरऑल यदि ये लाइन 90 डिग्री रोटेट हुई है ना, तो पूरा का पूरा जो आकृति है, पूरा का पूरा जो फिगर है, वो 90 पे रोटेट हो गया। इसी प्रकार से हम इसकी बात करते हैं, अगर इसको हमने ऐसे 90 पे रोटेट किया है तो इसको भी ऐसे के ऐसे 90 पे रोटेट करेंगे। अब ऐसे रोटेट कैसे करेंगे भाई साहब, 90 डिग्री कहां जाएगा, तो इस लाइन को ले लो, ये लाइन पहले ऐसी थी, अब ये लाइन ऐसी हो जाएगी। तो जब ऐसे थी अब ऐसे हो गई, तो अब इस लाइन से कनेक्टेड ये लाइन है, तो ये लाइन ऊपर चली जाएगी और ये लाइन ऐसे आ जाएगी, ये होगा। नहीं नहीं नहीं, ये तो पहले से ऐसा बन, बन रखा है ना। अब 90 पे एक्चुअली हम लोग तो रोटेट कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, 90 पे रोटेट कर रहे हैं। तो जब ये 90 पे घूमेगा तो ये लाइन जो है ये भी 90 पे घूम के इस साइड आएगी और ऐसे बनेगा। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, सी ऑप्शन मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा, सत्रहवें का, यानी कि सेवनटीन्थ का सी उत्तर हमारा सही उत्तर होगा। एटीन्थ को सॉल्व करते हैं, अठारहवें प्रश्न को। यहां पर भी वही सीन शॉर्ट है। देखो क्या हो रहा है, यहां पर इसको हम लोग वन एटी पे रोटेट कर रहे हैं, है ना। I think it's so. 180 पे कैसे करेंगे भाई? देखो पहले ये लाइन यहां थी, ये वाला लाइन, अब ये लाइन उस साइड आ चुकी है, तो क्या हुआ, सामने जा चुकी है, मतलब पूरी लाइन बन रही है 180 का बन रहा है, तो 180 पे रोटेट किया, इसको भी 180 पे करेंगे, तो 180 पे करेंगे तो क्या होगा, ये लाइन जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगी, ऊपर वाली लाइन नीचे आ जाएगी, जो नीचे है वो ऊपर चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी, जो इस साइड है वो उस साइड चली आएगी, और जो इस साइड है वो उस साइड चली जाएगी। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? ऑप्शन नंबर सी मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा? अठारहवें का सी मैच करेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है सबको? चलिए हम बात करेंगे नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में, उन्नीसवें प्रश्न के बारे में, है ना। सॉल्व करो भाई उन्नीसवां प्रश्न। लगभग 1500 बच्चों ने लाइक किया है, मतलब लाइक में कंजूसाई क्यों करनी जब हम लोग आपके लिए मेहनत कर सकते हैं। हम आपको तो मेहनत करने के लिए बोल ही नहीं रहे हैं, बस एक नीचे लाइक का बटन है, प्रेस कर दो, आप वहां से फ्री हो। अब आप कंटिन्यू वीडियो देखो, शेयर करो, ठीक है। चलो सॉल्व करेंगे। क्या हो रहा है कि ये इसको घुमा करके, इसको घुमा करके नीचे ले आए, ठीक है, यानी कि इसको ऐसे फोल्ड कर लिया। मान लो यहां पर एक एक्स वाई मिरर लगा हुआ है, ये वाला मान लीजिए एक मिरर है, तो क्या होगा, ये घूम जाएगा। तो इसी प्रकार से मान लीजिए यहां पर भी एक मिरर है, तो क्या होगा, ये घूम जाएगा ना ऐसे, तो घूमकर कहां आएगा, इस प्रकार से सेट होगा ऑप्शन नंबर बी के अंदर। क्या होगा, उन्नीसवें का बी हमारा सही उत्तर होगा। बात करेंगे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन के बारे में, बीसवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है, इन दोनों के बीच में क्या क्या रिलेशन है। सिंपल सा एक चेंज आया है कि यहां पर एक लाइन आ गई है और कुछ नहीं नहीं सेम है, तो यहां पर भी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और तो क्या करेंगे, तो यह ऊपर दो लाइनें हैं, ये तो ये मैच नहीं करेगा, ये भी मैच नहीं करेगा, ऑप्शन नंबर सी मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा भाई, बीसवें का सी उत्तर होगा। ये हो गया हमारा हाफ मानसिक योग्यता। अब हम आते हैं इक्कीसवें प्रश्न, यानी कि सेक्शन, सेक्शन तो वही है, भाग संख्या, पार्ट संख्या छह, और इस चैप्टर का नाम है जियोमेट्रिकल फिगर कंप्लीशन, ज्यामितीय आकृति को पूर्ण करना। ठीक है, क्या होगा, यहां पर एक लाइन बनाई और इस प्रकार से बना लिया, क्या ये मैच कर सकता है? नहीं करेगा। कोई भी ऐसा ऑप्शन है ही नहीं जो इस प्रकार से मैच कर रहा है। जब इस जब इस प्रकार से मैच ना करे तो फिर से उसको हटा करके थोड़ा उसको एक्सटेंड करके चेक कर लो, ये मैच कर रहा है क्या? नहीं कर रहा। ये करेगा? नहीं करेगा। यहां पर ये लाइन बहुत छोटी बना दी, नहीं करेगा। तो ऑप्शन नंबर डी ही तो एकमात्र ऑप्शन है जो कहीं ना कहीं मैच करेगा। तो इक्कीसवें का क्या होगा? डी होगा। बात करेंगे बाईसवें प्रश्न के बारे में।
ऊपर लाइन बनाई तो क्या हो रहा है, अब देखो इस प्रकार से तो कोई भी मैच नहीं करेगा, यानी कि सीधा तो कोई मैच नहीं करेगा। तो हम क्या करेंगे, इसको घुमा देंगे, है ना, या तो इस प्रकार से घुमा लो या इस प्रकार से घुमा लो, है ना। तो कौन सा ऑप्शन मैच हो सकता है? अब जैसे कि इसकी बात कर ले, जब ये घूम जाएगा तो ये लाइन छोटी है, ठीक है ना, तो ये छोटी ही रहेगी और ये बड़ी रहेगी, तो इस प्रकार से मैच करेगा, जो कि अपने को यहां पर इस प्रकार से मैच करवाना है, ना कि ऐसे। तो ये तो मैच नहीं करेगा, ये ऑलरेडी मैच नहीं करेगा, ये भी मैच नहीं करेगा, तो सी हमारा मैच करेगा। जब ये घूम जाएगा, देखो जब ये घूमेगा तो ये लाइन छोटी है, ये लाइन बड़ी है, तो घूमेगा ना ऐसे, तो ये जो लाइन बड़ी है ना वो यहां रहेगी और जो लाइन छोटी है वो लाइन यहां रहेगी, तो बड़ी से छोटी की लाइन इस प्रकार से बन जाएगा और बाकी अपना ये है ही है, इस प्रकार से मैच कर जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? ऑप्शन नंबर सी मैच करेगा। क्या होगा बाईसवें का? सी होगा। बात करेंगे ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन के बारे में। कुछ नहीं, एक ट्रायंगल ही तो बनाना है, ये हो गया। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? बी ऑप्शन मैच करेगा, बी इज माई आंसर. हम बात करेंगे चौबीसवें प्रश्न के बारे में, ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। ये ऑप्शन क्या कहता है? देखो यहां पर ये मैच कर रहा है क्या? देख लो आप यार, कहां मैच करेगा? ये नहीं करेगा, ये नहीं करेगा, तो ऑप्शन नंबर डी देख लो, बिल्कुल ये जो पोर्शन है यहां पर सेट बैठ जाएगा, तो क्या होगा? डी होगा। हम बात करेंगे सातवें चैप्टर के बारे में, सेवंथ पार्ट के बारे में। इसका नाम है मिरर एंड वाटर इमेजिंग, है ना, दर्पण एवं जल चित्र, ठीक है। सॉल्व करेंगे जब ये घूमेगा, क्योंकि यहां पर मिरर है, घूमेगा, ये घूमेगा तो क्या होगा, ये चीज सेम चीज यहां बन जाएगी, ये नीचे वाली चीज यहां बन जाएगी, सर्किल यहां, रुक जाओ भाई एक बार पूरा खाली कर लेते हैं, उसके बाद बनाते हैं। ये रिपीट हो जाएगा, ये सर्किल यहां बन जाएगा, ठीक है, और आगे लेके जाएंगे तो क्या होगा, ये जो चीज यहां पर है वो चीज यहां बन जाएगी और ये लाइन जो है ये कुछ इस प्रकार से करके यहां बन जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर सकता है यहां पर, बताइए? ये मैच कर सकता है क्या? नहीं कर सकता। ये कर सकता है क्या? हाँ कर सकता है, और यही उत्तर है हमारा। तो बी हमारा क्या होगा, पच्चीसवें का सही उत्तर होगा। हम बात करेंगे छब्बीसवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है, जब ये घूमेगा तो ये सेम सर्किल यहां से ऊपर की साइड जाएंगे उस ओर, और ये वाला यहां आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन इस प्रकार से मैच कर रहा है? रेड के ऊपर फोकस करो भाई, सिर्फ लाल के ऊपर, तो डी हमारा उत्तर होगा। क्या होगा छब्बीसवें का? डी हमारा उत्तर होगा। हम बात करेंगे सत्ताईसवें प्रश्न के बारे में। क्या कहता है, जब ये घूम जाएगा तो घूम जाएगा तो क्या होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, स्क्वायर के ऊपर तो वर्ग है ये, और ये सेम रहेगा और ये उस साइड वाला इस साइड चला जाएगा। कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? बी ऑप्शन सत्ताईसवें का मैच करेगा। बात करेंगे अट्ठाईसवें प्रश्न के बारे में, ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। जब घूम जाएगा ये कौन सा ऑप्शन मैच करेगा भाई? सी ऑप्शन मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा? सी ऑप्शन हमारा मैच करेगा। यहां तक समझ में आया सबको? हम बात करेंगे एट्थ पार्ट के बारे में, आठवें पार्ट के बारे में, जिस पार्ट का नाम है फोल्डिंग द पेपर। नाम क्या है जल्दी बताओ? फोल्डिंग द पेपर, या फिर इसको I think punch hold and pattern, शायद इस प्रकार से भी इसका एक नाम है, punch hold pattern, folding the paper. Voice आ रही है मेरी? हाँ वॉइस आ रही है, ठीक है। कागज को मोड़ना भी इसको कहा जाता है, कागज को मोड़ना। ठीक है भाई, वीडियो लास्ट तक देखना बेटा सारे बच्चों। क्या हो गया भाई? पीडीएफ आज दे देंगे सबको, पीडीएफ सबको दे देंगे। कोई दिक्कत हो गई क्या आज? अच्छा बच्चे डेढ़ घंटे से पढ़ रहे हैं, वैसे डेढ़ घंटे से बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। बात करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ नंबर। सबसे पहले इस साइड फोल्ड किया, फिर ऊपर फोल्ड किया, फिर नीचे फोल्ड करके काटा, तो ये कुछ इस प्रकार से बन जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? ऑप्शन नंबर डी मैच करेगा। कौन सा मैच करेगा? उनतीसवें का डी मैच करेगा। चलिए अब इसको फटाफट से सॉल्व करते हैं। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर लेट हो गया बहुत ज्यादा। नीचे फोल्ड किया, इस साइड फोल्ड किया, यहां से फोल्ड किया, तो जब यहां से फोल्ड करेंगे तो ये कुछ इस प्रकार से इनकी फोल्डिंग होगी, फिर इस प्रकार से काटा तो ये सेम चीज यहां आ जाएगी, और जब ऊपर जाएंगे तो ये सेम चीज ऊपर भी रिपीट हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? बी ऑप्शन हमारा मैच करेगा। बात करते हैं थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन के बारे में। ऊपर फोल्ड किया, इस साइड फोल्ड किया, नीचे फोल्ड करके इस प्रकार से काटा, जब ऊपर जाएगा तो क्या होगा भाई? ऊपर ये सेम चीज रिपीट हो जाएगी, यहां से इस साइड भी रिपीट हो जाएगी सारी चीजें, नीचे भी ये चीजें रिपीट हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्या होगा? सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। किसका? इकतीसवें का, थर्टी फर्स्ट का। बात करते हैं बत्तीसवें प्रश्न के बारे में। बत्तीसवां प्रश्न हमें क्या कहता है? देखो इस साइड फोल्ड किया, ऊपर फोल्ड किया, इस प्रकार से इसको बीच में से कट कर दिया। जब कट कर गया देखो तो यहां पर ये साइज जो है थोड़ी बड़ी है, इस कारण से ये मैच नहीं करेगा, यहां पर ये मैच नहीं करेगा, और यहां पर ये चीज जो है रिपीट होगी, यहां पर भी रिपीट होगी, यहां पर भी रिपीट होगी और यहां पर भी रिपीट होगी। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? सी ऑप्शन हमारा मैच करेगा। हम बात करेंगे थर्टी थर्ड नंबर क्वेश्चन के बारे में। चैप्टर नंबर नाइन, इसका नाम है स्पेस विजुअलाइजेशन भी इसको बोला जाता है, कट पीस भी इसको बोला जाता है, या फिर आकृति निर्माण भी बोला जाता है, फिगर फॉर्मेशन भी बोला जाता है। एक, दो और तीन नाम दे दिए, नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन, इस प्रकार से ये मैच कर रहा है। यहाँ पर ये क्या है, रेक्टेंगल हो गया, इस कारण से मैच नहीं करेगा, तो सी हमारा उत्तर होगा। चौंतीसवें प्रश्न की बात करें, वन टू थ्री नाम दे दो, नंबर कहाँ मैच करेगा, यहाँ पर भी मैच नहीं करेगा, यहाँ पर भी नहीं करेगा, यहाँ पर आ जाओ, ये रहा number one, number two, number three, तो डी हमारा उत्तर होगा चौंतीसवें का। क्या होगा, डी होगा। बात करते हैं थर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में, पैंतीसवें प्रश्न के बारे में। एक, दो, तीन और चार हमने नाम दे दिए। नंबर एक ये रहा, नंबर दो ये रहा, नंबर तीन और नंबर चार, तो क्या होगा, बी हमारा उत्तर होगा। क्या होगा पैंतीसवें का, बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। पैंतीसवें का क्या होगा, बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। हम बात करेंगे थर्टी सिक्स के बारे में। एक, दो, तीन, चार, ये मैंने नाम दे दिया, नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार, ए हमारा छत्तीसवें का भी बिल्कुल सही उत्तर होगा। बात करते हैं सैंतीस से लेकर के चालीस तक, पार्ट नंबर टेन क्या कहता है, इस चैप्टर का नाम है एम्बेडेड फिगर, हिडन फिगर, छिपी हुई आकृति या फिर सन्निहित आकृति, ठीक है, जो भी नाम है। अब यहां पर देखो, इसका सही उत्तर होगा सी। क्यों होगा, रीजन समझिए। कुछ बच्चे बोलेंगे सर बी होगा, लेकिन एक बात को सोचो कि ये लाइन बहुत छोटी है और ये लाइन बहुत बड़ी है, लेकिन यहां पर ये लाइन और ये लाइन दोनों इक्वल है, तो यहां पर अपने को इक्वल नहीं चाहिए, थोड़ी बड़ी लाइन चाहिए। तो यहां पर देखो ये लाइन छोटी, ये लाइन बड़ी, तो इस प्रकार से ये यहां पर मैच करेगा। तो सी क्या होगा हमारा सैंतीसवें का सही उत्तर होगा। बात करते हैं थर्टी एट नंबर क्वेश्चन के बारे में, अड़तीसवें प्रश्न के बारे में, कहां पर मैच करेगा भाई, कहां पर मैच करेगा, क्या यहां पर मैच हो सकता है? जी हो सकता है। क्या हो सकता है, यहां पर मैच हो सकता है। तो क्या होगा, ए हमारा उत्तर होगा। बात करते हैं थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन के बारे में, उनतालीसवें प्रश्न के बारे में, कहां पर मैच कर सकते हो भाई इसको, कहां पर मैच कर सकते हो, क्या यहां पर, यहां पर इस प्रकार से मैच हो सकता है? हाँ जी हो सकता है। तो क्या होगा, बी हमारा थर्टी नाइन्थ का उत्तर होगा। एंड बात करते हैं फोर्टी नंबर क्वेश्चन के बारे में, चालीसवें प्रश्न के बारे में, कहां पर मैच करेगा, यहां पर ये मैच करेगा। क्या होगा, बी हमारा चालीसवें का बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, इस प्रकार से खत्म हुई मानसिक योग्यता आज के लिए। कल फिर से मिलूंगा और अच्छा कुछ लेके आऊंगा, महामैराथन का सोच रहे हैं और भी बहुत कुछ लेके आएंगे, लेकिन आपका बस लाइक चाहिए, सपोर्ट चाहिए, वीडियो को शेयर चाहिए, मतलब वीडियो खत्म हो जाए तो याद कर लो कि यार सर ने लाइक का कहा था, क्या जाता है मेरा, लाइक कर देता हूं, लाइक कर दो और कमेंट में जय हिंद जय नवोदय जरूर लिख के जाइएगा। ठीक है, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो आपको कैसा लग रहा है, कुछ पढ़ने में अच्छा लग रहा है या फिर यूं ही बस आ जाते हैं, पापा फोन दे देते हैं, फिर ऐसे काम नहीं करने हैं। ठीक है, अगर अच्छा लगे तो ही देखो, वरना अपना कोई इतना नहीं है कि बस आपको देखना ही देखना है। ठीक है, ठीक है भाई, good night everyone, bye bye, thank you. Score बता देना अपना अपना।